अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सबके सब जो हैं बिल्कुल खैरियत से होंगे। तो आज हम नाइन्थ क्लास के एक्सरसाइज 4.3 जो है उसे मुकम्मल तौर पर सॉल्व करने जा रहे हैं, लेकिन इस वक्त स्क्रीन के ऊपर आप लोगों के एक वॉलपेपर नज़र आ रहा होगा जिसमें तमाम क्वेश्चंस की टाइमिंग आप देख सकते हो। दोबारा से स्क्रीन के ऊपर आप लोगों को क्वेश्चन नंबर वन जो है वो नज़र आ रहा होगा। तो हमेशा की तरह पहले इसे पढ़ेंगे, समझेंगे कि इसमें क्या कहा जा रहा है और उसके बाद इसको सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन को पढ़ूँ तो इसमें बोला जा रहा है find the HCF of the following monomials by completing the table. आपने क्या मालूम करना है, ये जो Monomials हैं क्वेश्चंस की, ये जो क्वेश्चंस हैं इन्हें Monomials कहा जा रहा है। दर्ज ज़ैल इन Monomials का आपने HCF मालूम करना है, ठीक है। और HCF मालूम कैसे करेंगे, इस टेबल को फिल करेंगे तो आपका HCF जैसे कि यहाँ नज़र आ रहा है रिक्वायर्ड HCF, आपका HCF मालूम हो जाएगा। तो आसान लफ्ज़ों में बताऊँ तो आ, ये Monomials हैं, इनको स्टेप वाइज टेबल को फिल करो, जैसे ही टेबल को फिल करोगे तो आपका HCF आपको पता चल जाएगा। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले दो चीज़ों का पता होना ज़रूरी है आप लोगों के लिए। एक तो सबसे ज़्यादा HCF किसे कहा जाता है, जिसे हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कहा जाता है, तो ये किसे कहा जाता है पहले हम इसके ऊपर थोड़ी सी बात करेंगे, ठीक है। फिर Monomials का क्या मतलब है इसको थोड़ा सा देखेंगे या इसको इसके ऊपर थोड़ी सी बात करेंगे और समझने के बाद फिर इधर आके इस टेबल को फिल करके हम HCF मालूम कर लेंगे, ठीक है। तो वो स्टूडेंट्स जो Concept नहीं लेना चाहते, डायरेक्ट क्वेश्चन समझना चाहते हैं, तो डिस्क्रिप्शन में मौजूद टाइम कोड की मदद से अपने रिक्वायर्ड क्वेश्चन या क्वेश्चन के पार्ट तक पहुंच सकते हैं, ठीक है। तो चलिए HCF के ऊपर बात करते हैं कि किसे कहा जाता है ये। तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर की Definition आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रही है। पहली चीज़ तो ये पता होनी चाहिए HCF जो है वो शॉर्ट फॉर्म होती है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर की। अब इसकी Definition पढ़ने से पहले आ, इसकी Definition पढ़ दूंगा, आपको ट्रांसलेशन की हद तक समझ में आएगी, लेकिन क्या कहा जा रहा है वो समझ में नहीं आएगी। वो तब तक समझ में नहीं आएगी जब तक आप एग्जाम्पल से एक क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर लेंगे। तो मैं ऐसा करता हूँ, एक एग्जाम्पल यहाँ पर लिखता हूँ और उस एग्जाम्पल की मदद से आपको ये भी बताऊंगा HCF किसे कहा जाता है और ये भी साथ ही पता चल जाएगा कि आप HCF मालूम कैसे करते हैं, ठीक है। तो चलिए मैं ऐसा करता हूँ, यहाँ पे एग्जाम्पल लिख लेता हूँ। तो ये मैंने यहाँ पर एग्जाम्पल लिख दी। एग्जाम्पल नंबर 11 को ही सॉल्व कर लेते हैं। आप अपनी बुक में देखेंगे तो यही एग्जाम्पल है। तो जैसे कि यहाँ पे लिखा भी हुआ है फाइंड द HCF। तो हमने क्या मालूम करना है, इन तीन एक्सप्रेशंस का HCF मालूम करना है, ठीक है। अब ये तीन एक्सप्रेशन भी इसको कहा जा सकता है, पॉलिनोमियल भी कहा जा सकता है। पॉलिनोमियल की Definition आपको पता होगी, कॉन्सेप्चुअल Definition यही होती है कि वेरिएबल की पावर अगर होल वेरिएबल की पावर अगर होल नंबर में हो तो वो पॉलिनोमियल होती है, ठीक है। तो पॉलिनोमियल की कौन सी किस्म है? मोनोमियल है, ठीक है। जैसे कि क्वेश्चन नंबर में मोनोमियल का भी जिक्र किया गया है। तो जब सिर्फ एक टर्म मौजूद हो या यूँ कह लो कि क्वेश्चन में सिर्फ एक ही एक्सप्रेशन हो तो उसे बोला जाता है मोनोमियल। जैसे कि अगर यहाँ पे लिखा हो two x plus three y, तो अब ये मोनोमियल नहीं है। क्यों? क्योंकि इधर दो टर्म है, ठीक है। जो प्लस माइनस से इस तरह एक्सप्रेशंस अलग अलग हो रही होती हैं, इन्हें बोला जाता है टर्म, ठीक है। तो जब एक टर्म हो तब कहा जाता है मोनोमियल, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर से प्लस हटा दूँ और इनके दरमियान में कॉमा डाल दूँ, ठीक है, तो जैसे टू एक्स है यहाँ पे, तो अब ये मोनोमियल बन गई, ये अलग है और ये अलग है। लेकिन अगर यहाँ पे प्लस डाल दूंगा अब ये मोनोमियल नहीं है। क्यों? क्योंकि अब दो टर्म है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ समझ गया होगा। क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर वन के अंदर भी समझ लेंगे। बाकी आप देख सकते हैं ये सब अलग अलग हैं, इनको कॉमास की मदद से सेपरेट किया गया है। तो इट्स मीन के ये पॉलिनोमियल हैं। पॉलिनोमियल की किस्म कौन सी है? मोनोमियल, ठीक है। ओके, तो अब HCF मालूम कैसे करते हैं इन एक्सप्रेशंस का? एक्सप्रेशन और पॉलिनोमियल यहाँ पर एक ही है, चाहे एक्सप्रेशन का हो चाहे पॉलिनोमियल का हो। अब इसका HCF मालूम करें तो HCF मालूम करने के लिए सबसे पहले तो हम यहाँ सोल्यूशन लिखेंगे। सोल्यूशन लिखने के बाद अब मोनोमियल का जो HCF है वो कैसे मालूम किया जाता है, दो स्टेप होते हैं, ठीक है। आप ऐसे समझिए, आपकी बुक में ये लिखे भी हुए हैं, मैं शॉर्ट फॉर्म में आपको बता रहा हूँ उन्हीं दो स्टेप्स को कि सबसे पहले आप क्या करेंगे, नंबर्स जो हैं उन नंबर्स का HCF मालूम करेंगे, ठीक है। तो नंबर्स का HCF of numbers आप ऐसे भी लिख सकते हो, मैं ऐसे ही लिख देता हूँ। तो ये लिख दिया मैंने HCF of numbers. Number मतलब कॉफिशिएंट, ये 18, 30 और 24। सबसे पहले आप इसका HCF मालूम करेंगे और उसके बाद आप क्या करेंगे, जो बाकी बचे हुए हैं ना वेरिएबल, इन वेरिएबल का HCF मालूम करेंगे, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। तो ये मैंने लिख दिया HCF of variables, ठीक है। आ, बस शॉर्ट फॉर्म में याद रखिए कि पहले नंबर्स का फिर वेरिएबल्स का कैसे मालूम करना है वो मैं आपको अभी बता देता हूँ, ठीक है। और थर्ड स्टेप में क्या करते हैं आप, आ, जो नंबर्स का HCF होता है और जो वेरिएबल्स का HCF होता है उनको क्या कर देते हैं, मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है। तो ये तीन स्टेप आप यूँ समझिए है, जब ये तीन कर देंगे तो आपका HCF मालूम हो जाएगा, ठीक है। तो इन स्टेप्स को चलो लिखा रहने देते हैं। जैसे अब मैं अगर यहाँ पर मालूम करूँ तो आ, सबसे पहले नंबर्स का मालूम करते हैं। तो नंबर्स हमारे पास हैं 18, उसके बाद क्या है 30, उसके बाद क्या है 24। इन तीनों नंबर के मुझे फैक्टर्स मालूम करने हैं, ठीक है। अगर आप ध्यान देंगे वर्ड क्या होता है, HCF, ठीक है। तो F का मतलब क्या होता है, फैक्टर, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करेंगे मालूम, फैक्टर्स मालूम करेंगे, ठीक है। तो चलिए फैक्टर्स मालूम करते हैं, इसको मिटा देते हैं यहाँ पे। फैक्टर्स नंबर के कैसे मालूम करेंगे, प्राइम फैक्टराइजेशन आपने छोटी क्लासेस में आ, सीखी होगी, ठीक है। तो इसको मैं थोड़ा ऊपर करके लिख लेता हूँ। यस, तो ये मैंने ऊपर करके लिख लिए। देखिए जैसे 18 है, इसकी प्राइम फैक्टराइजेशन कैसे करते हैं, प्राइम नंबर से करते हैं। जैसे टू नाइन ज़ा एटीन हो गया, फिर थ्री थ्री दा नाइन हो गया, थ्री वन ज़ा थ्री हो गया, ठीक है। तो प्राइम फैक्टर्स कौन से आए, Two multiply by three multiply by three, ठीक है। तो फैक्टर्स की डेफिनेशन आपने 4.1 और 2 अच्छे से समझ ली। तो देखिए ये इसके फैक्टर्स हो गए क्योंकि इनको मल्टीप्लाई करने से 18 आ रहा है, ठीक है। तो इसीलिए इसको प्राइम फैक्टराइजेशन कहा जाता है क्योंकि प्राइम नंबर्स हैं। प्राइम नंबर्स कौन से होते हैं? ऐसे नंबर जो खुद पे या वन पे डिवाइड होते हैं, इसके अलावा नहीं होते। तो जैसे 18 का मालूम किया, इसी तरह 30 के प्राइम फैक्टर्स मालूम कर लो। तो 30 को ऐसे लिखा और यहाँ पे आ जाएगा टू वन ज़ा टू, उसके बाद टू फाइव ज़ा टेन, उसके बाद आ जाएगा थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, उसके बाद फाइव वन ज़ा फाइव। तो यहाँ पे आ जाएगा two multiply by three multiply by five. उसके बाद ट्वेंटी फोर का मालूम कर लो, तो इसको मिटा देते हैं यहाँ से। तो अब करेंगे ट्वेंटी फोर का, तो ये आ गया ट्वेंटी फोर और यहाँ पे टू वन ज़ा टू, टू टू द फोर, टू सिक्स द ट्वेल्व, थ्री टू द सिक्स एंड टू वन ज़ा टू। तो क्या हमारे पास आ गया? हमारे पास आया two multiply by two multiply by three multiply by two, ठीक है। तो तीनों के फैक्टर्स हमने प्राइम फैक्टर्स लिख लिए। अब लिखने के बाद हम क्या करेंगे, इनका HCF कैसे मालूम करते हैं? इनका HCF मालूम होगा जो कॉमन है उनको मिलाकर। जैसे कि यहाँ पे क्या लिखा था, HCF. तो एफ का मतलब तो क्या हुआ, फैक्टर्स जो कि हमने मालूम कर लिए। सी का मतलब क्या हो गया, कॉमन। कॉमन का मतलब क्या होता है, जो तीनों में मौजूद हो। जैसे टू जो है मैंने अभी आ, ऐसे सर्कुलेट किया है, तीनों में मौजूद है। इसी तरह थ्री जो है ये भी आप आ, ऐसे करके निशान लगा सकते हैं, ठीक है। आ, बस हाईलाइट करना होता है इनको समझने के लिए। थ्री जो है वो भी तीनों में, इसके अलावा बाकी कोई ऐसा नंबर नहीं है जो तीनों में कॉमन हो, ठीक है। तो फैक्टर्स भी मालूम हो गए, कॉमन भी मालूम हो गए। अब हम आ, कह सकते हैं क्या चीज़ के यहाँ पर लिख सकता हूँ HCF ऑफ, ठीक है, eighteen, thirty and twenty four is equal to, या इज़ लिख सकता हूँ, कितना आ जाएगा, two multiply by three is equal to six. तो जैसे कि यहाँ पे मैंने आपको बताया था क्या चीज़ के HCF ऑफ नंबर्स मालूम करना है, तो देखिए नंबर्स का HCF कितना आया, सिक्स आ गया, ठीक है। इसी तरह अब हम क्या करेंगे, HCF ऑफ वेरिएबल्स मालूम करना है। यहाँ पे आप देखें तो वेरिएबल्स का कैसे मालूम करेंगे, आ, उसके लिए आप यहाँ पे इसको मिटा देते हैं। देखिए आप ऐसे कर लीजिए कि हमारे पास आ, यानी कि ऐसे दो लाइनें डाल लीजिए। अब वेरिएबल का HCF मालूम करने के लिए आ, पहले आप ये तीनों लिख लीजिए, ठीक है। जैसे इधर सबसे पहले ए है तो ए पहले में भी है तो यहाँ पे भी लिख दीजिए। दूसरे में देखें ए है, यस है, ए की पावर टू है तो यहाँ पे टू लिख दीजिए। तीसरे में ए मौजूद नहीं है इसके अंदर, ठीक है, तो बस दो जगह लिख दीजिए। इसके बाद बी देखें तो बी की पावर कितनी है, थ्री, फर्स्ट के अंदर एक्सप्रेशन के अंदर तो थ्री लिख दिया, सेकंड में बी की पावर कितनी है? फोर, तो यहाँ पे बी की पावर कितनी आ गई? फोर। थर्ड में बी की पावर कितनी है? टू, तो यहाँ पे लिख देंगे बी की पावर टू। तीसरे में वेरिएबल सी, सी की पावर वन है पहले में तो वन लिख दी, दूसरे में देखें तो सी की पावर थ्री है तो यहाँ पे थ्री लिख दीजिए, उसके बाद सी की पावर फाइव है तो यहाँ पे आप सी की पावर फाइव लिख दीजिए। अब हम क्या करेंगे, वेरिएबल का जो HCF मालूम किया जाता है वो कैसे मालूम किया जाता है, अब इसको मैं ऊपर कर सकता हूँ, देखिए HCF, ठीक है। तो आप सिंपल ये देखिए कि जो वेरिएबल है उनमें कॉमन देखिए, कॉमन कौन से हैं, बी जो है वो वेरिएबल कॉमन है, सी जो है वो वेरिएबल कॉमन है, ए जो है वो तीनों में मौजूद नहीं है इसलिए उसको काउंट नहीं करेंगे। तो जो कॉमन होंगे उनके अंदर से जो लोएस्ट पावर वाला वेरिएबल है उनको हम अलहदा कर लेंगे, ठीक है। तो कैसे लिखेंगे यहाँ पे मैं आपको सॉल्व करके दिखाता हूँ। जैसे आप यहाँ पे लिखेंगे HCF, जो तीनों में होंगे कॉमन उनका HCF वेरिएबल के अंदर मालूम करेंगे। तो हम मालूम कर रहे हैं यहाँ पे बी क्यूब का, ठीक है, बी की पावर फोर का एंड बी की पावर टू का। इन तीनों का HCF कितना आया, इन तीनों के अंदर से जो लोएस्ट पावर है इस वेरिएबल की जो कि बी स्क्वायर है वो इसका HCF हो जाएगा, ठीक है, इन तीनों वेरिएबल के अंदर से। इसी तरह HCF ऑफ, यहाँ पे लिखूँ HCF ऑफ, ठीक है, आ, इसके बाद क्या आ गया सी, ठीक है, और सी, सी की पावर थ्री, ठीक है, और उसके बाद क्या आ गया एंड सी की पावर फाइव। इनके अंदर से जो लोएस्ट पावर कौन सी है, सी की पावर वन, तो यहाँ पे आ जाएगा सी, वन की पावर वन लिखते नहीं है, होता है, ठीक है, अगर सी लिखा हुआ है तो इट्स मीन के वन वहाँ पे लिखा हुआ है। तो इस तरह से बताना मैं ये चाहता था आपको कि क्वेश्चन अब साथ में देखते हैं यहाँ पर, ठीक है, तीनों नज़र आ रहे हैं, यस। तो आपने देखिए ए बी सी, इसके अंदर से बी जो है वो तीनों में मौजूद था, तो इसलिए बी क्यूब, बी फोर और बी स्क्वायर, इनके अंदर से इसका HCF मालूम किया, सबसे लोएस्ट पावर कौन सी, बी स्क्वायर। और इसी तरह सी तीनों में मौजूद था तो सी के अंदर से जो ये यहाँ पे ये, अब ये दोनों जो हैं यानी कि बी स्क्वायर और सी, ठीक है, यानी ये दोनों, ये दोनों वेरिएबल के HCF है। अब थर्ड स्टेप क्या है कि इनको मल्टीप्लाई कर दो, तो मल्टीप्लाई करें तो यहाँ पे अब हमारे पास कंक्लूजन क्या आ जाएगा, यहाँ नीचे करके लिख देते हैं, तो यहाँ पे अब हम लिखेंगे रिक्वायर्ड HCF, ठीक है, तो ये आ गया रिक्वायर्ड HCF is equal to कितना आ जाएगा, मल्टीप्लाई करना है, ठीक है, तो न्यूमेरिकल नंबर्स का HCF सिक्स था और इसका HCF क्या है, बी स्क्वायर सी, ठीक है, यानी six multiply by B square C, तो कितना आ जाएगा सिक्स बी स्क्वायर सी, तो ये हमारे पास HCF आ गया, ठीक है। तो इस तरह से HCF जो है वो मालूम हम करते हैं, ठीक है। तो HCF मालूम करना आपने सीख लिया, ये तीन स्टेप होते हैं, इसको भी मिटा देते हैं, ठीक है। अब हम क्योंकि आ, बात करेंगे HCF खुद किसे कहा जाता है, ठीक है। तो इस वक्त स्क्रीन के ऊपर आप लोगों को HCF की Definition जो है वो नज़र आ रही होगी। तो HCF जो है वो मालूम कैसे करते हैं वो तो आप सीख चुके हो इस एग्जाम्पल नंबर 11 की मदद से, ठीक है। अब HCF कहते किसको हैं ये भी आप लोग सीख लोगे इस एग्जाम्पल को इस्तेमाल करते हुए, ठीक है। तो Definition पढ़ता जाता हूँ और मैं आपको बताता जाता हूँ, ठीक है। तो Definition पढ़ूँ तो इसमें क्या बोला जा रहा है, the highest common factor of two और more than two polynomials. HCF जो होता है वो दो या दो से ज़्यादा पॉलिनोमियल्स का मालूम किया जाता है, एक पॉलिनोमियल का नहीं होता। जैसे कि ये क्वेश्चन एग्जाम्पल नंबर 11 में आप देख सकते हो, एक पॉलिनोमियल ये है, एक पॉलिनोमियल ये है, एक पॉलिनोमियल ये है। इन्हें एक्सप्रेशन भी कह सकते हैं, पॉलिनोमियल भी कह सकते हैं, ठीक है। तो क्या चीज़ दो या दो से ज़्यादा पॉलिनोमियल्स का HCF मालूम किया जा सकता है। और ये होता क्या है, HCF is a highest degree polynomial. ये HCF जो होता है हाईएस्ट डिग्री पॉलिनोमियल होती है, ठीक है। अब ये बात कैसे समझ में आएगी, आ, अब आप देखिए ये एग्जाम्पल नंबर 11 हमारे पास है, इसमें हमारे पास जो है ये HCF आया है, ठीक है। अब सिक्स बी स्क्वेयर सी, तो अगर मैं यहाँ पे लिख के बताता हूँ सिक्स बी स्क्वेयर सी, अब ये एक पॉलिनोमियल है। अब ये पॉलिनोमियल कौन सी है, हाईएस्ट डिग्री पॉलिनोमियल है। हाईएस्ट डिग्री पॉलिनोमियल का मतलब क्या कि ये हाईएस्ट नंबर है, ठीक है, 6, जो कि मैं कलर चेंज करके बताता हूँ, ये हाईएस्ट नंबर है जो कि इन तीनों नंबर को डिवाइड करता है, ठीक है। और इसी तरह आपको साथ साथ Definition भी नज़र आनी चाहिए, यस अब नज़र आ रही होगी, ठीक है। दोबारा बताता हूँ कि क्या बोला जा रहा था, हाईएस्ट डिग्री पॉलिनोमियल ये कहा जा रहा था ना, तो ये हमारे पास हाईएस्ट डिग्री पॉलिनोमियल है। कैसे पता चला ये हाईएस्ट डिग्री है, क्योंकि इसके अंदर जो नंबर है वो भी हाईएस्ट नंबर है जो कि इन तीनों नंबर को डिवाइड कर सकता है। 6 से बड़ा ऐसा कोई नंबर नहीं होगा जो इन तीनों को डिवाइड कर सके। इसी तरह वेरिएबल्स की बात करें तो वेरिएबल में बी स्क्वायर जो है वो हाईएस्ट डिग्री वाला वेरिएबल है जो तीनों में मौजूद है, ठीक है। ये बी स्क्वायर जो है इधर के भी, इधर के भी और इधर के भी तीनों को डिवाइड कर सकता है। और आ, ये जो डिग्री है ना, इससे कंफ्यूज मत होइएगा, ये जो वेरिएबल की मैक्सिमम पावर होती है इसे डिग्री कहा जाता है। तो इस वक्त बी की मैक्सिमम पावर 2 है, यानी 2 मैक्सिमम डिग्री है जो कि, या 2 जो है बी की मैक्सिमम पावर है जो कि इन तीनों के अंदर बी को डिवाइड कर सकती है, ठीक है। इसी तरह सी जो है वो भी आ, हाईएस्ट डिग्री के साथ वेरिएबल है जो तीनों में सी को डिवाइड कर सकता है, ठीक है। यानी सी की पावर अगर टू रख देंगे तो आ, ये फर्स्ट पॉलिनोमियल का सी जो है वो डिवाइड नहीं हो सकता। तो यही चीज़ हाईएस्ट डिग्री पॉलिनोमियल का मतलब इसके अंदर वेरिएबल की जो डिग्री है वो हाईएस्ट है और नंबर भी हाईएस्ट है, इसीलिए हाईएस्ट डिग्री पॉलिनोमियल इसे कहा गया है। और ये करता क्या है, which divides the given polynomial exactly, ये दी गई पॉलिनोमियल्स को मुकम्मल तौर पर डिवाइड कर देता है। जैसे सिक्स बी स्क्वायर सी जो है ये मुकम्मल तौर पर इसको भी डिवाइड कर देगा, इसको भी डिवाइड कर देगा, इसको भी डिवाइड कर देगा। तो I hope समझ में आया होगा। दोबारा से लास्ट में एक बार सारी डेफिनेशन बता देता हूँ कि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर जो है वो हाईएस्ट डिग्री पॉलिनोमियल होती है जो कि दो या दो से ज़्यादा दी गई पॉलिनोमियल को, ठीक है, मुकम्मल तौर पर डिवाइड करने की सलाहियत रखती है, ठीक है। तो ये HCF होता है। तो उम्मीद करता हूँ HCF किसे कहा जाता है ये भी सीख गए, और आ, दी गई पॉलिनोमियल्स का HCF मालूम कैसे करते हैं वो भी आप सीख गए होंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर वन का ए पार्ट जो है आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसको पढ़ें तो इसमें क्या बोला जा रहा है, find the HCF of the following monomials. Other ज़ैल दी गई Monomials का आपने HCF मालूम करना है, ठीक है, by completing the table, table को मुकम्मल करते हुए। तो ट्रांसलेशन की हद तक समझ में आ गया, लेकिन अब आपको पता चल चुका है, वीडियो के पिछले हिस्से में मैं बता चुका हूँ HCF किसे कहा जाता है, ठीक है, मालूम कैसे करते हैं HCF, ये भी आप सीख चुके होंगे। नहीं भी सीखा, जो बच्चे वीडियो को यहाँ से देख रहे हैं तो उनका भी काम चल सकता है, ऐसा कोई मसला है नहीं, लेकिन Concept उसको HCF का नहीं मिल पाएगा, ठीक है। तो इसी तरह फॉलोइंग Monomials, Monomials का मतलब क्या होता है ये तो मैं अभी दोबारा से भी बता सकता हूँ, वीडियो में पहले भी बताया। तो देखिए जैसे मोनोमियल का मतलब होता है सिंगल पॉलिनोमियल, जैसे आपका क्वेश्चन नंबर यहाँ पे वन है, ठीक है, तो ये क्या है सिक्सटीन पी क्यूब क्यू और आगे आगे nine P Q square R, ये हमारे पास दो Monomials हैं। इन्हें Monomials क्यों कहा जा रहा है, क्योंकि ये सिंगल पॉलिनोमियल है। पॉलिनोमियल की तीन किस्में, जैसे कि अगर मैं बात करूं, अगर कहीं पे लिखा हुआ हो, मैं कलर चेंज करके बताता हूँ, जैसे अगर कहीं पे लिखा हो two x plus three y, तो क्या ये मोनोमियल है? ये मोनोमियल नहीं है। क्यों? क्योंकि इधर दो टर्म है, ठीक है, एक ये और एक ये, ठीक है। तो जो जब दो टर्म होती हैं उसे बाइनोमियल कहा जाता है, मोनोमियल नहीं कहा जाता। मोनोमियल कैसे कब होगी ये? मोनोमियल तब होगी ये जब अगर इनके दरमियान से मैं ये प्लस हटा दूं, ठीक है, और प्लस हटाने के बाद यहाँ पे कोमा डाल दूं। कोमे का मतलब क्या होता है कि ये अब अलग है, ये अब अलग है, अब ये दो पॉलिनोमियल बन गई, ठीक है। तो जब भी दो पॉली यानी सिंगल पॉलिनोमियल होगी तो उसे आप मोनोमियल कहा जाता है। आ, सिंगल को मोनोमियल कहा जाता है। अगर मैं इसको ऐसे लिख दूं तो ये बाइनोमियल बन जाएगा, लेकिन अगर मैं इसको ऐसे लिख दूं, ठीक है, आगे एक और टर्म लगा दूं तो ये ट्राइनोमियल बन जाएगा, ठीक है। तो Monomial का मतलब जहाँ पे सिंगल एक टर्म या एक्सप्रेशन हो। जैसे आप क्वेश्चन को देखेंगे तो क्वेश्चन में भी ये एक अलहदा पॉलिनोमियल है, ये एक अलहदा पॉलिनोमियल या एक्सप्रेशन है, ठीक है, इसीलिए इनको Monomial कहा जाता है। तो सिंगल एक्सप्रेशन या पॉलिनोमियल जो है उसे Monomial कहा जाता है, ये आप समझ सकते हो, ठीक है। तो Monomial की बात भी समझ में आ गई। अब आप क्वेश्चन को अगर देखेंगे ध्यान से टेबल में, तो आपको पहले कॉलम में क्या कहा गया है कि HCF of numerical coefficient, आप HCF मालूम करो इन न्यूमेरिकल कॉफिशेंट्स का, ठीक है। तो वेरिएबल के साथ जो नंबर होता है उन्हें क्या बोला जाता है, कॉफिशेंट बोला जाता है। तो 16 और 9 का HCF आप मालूम करेंगे और उसका आंसर यहाँ लिख देंगे, ठीक है। इसी तरह फिर आगे बोला गया है कि आप HCF मालूम करो P का, तो आप क्वेश्चन में देख सकते हो ये रहा P cube और ये रहा P, ठीक है। तो P cube और P इनका HCF क्या होगा उसका यहाँ पे लिख देंगे। इसी तरह क्वेश्चन के अंदर Q भी मौजूद है, ठीक है, सॉरी यहाँ पे Q square है, तो इन दोनों का HCF मालूम करके यहाँ लिख देंगे। तो कहने का मतलब ये है कि क्वेश्चन के अंदर जितने भी वेरिएबल और नंबर हैं उन सब का आपने HCF मालूम करना है और हर एक का HCF उसके नीचे दिए गए कॉलम के या बॉक्स के अंदर लिखना है, ठीक है। और एंड में रिक्वायर्ड HCF का जो कॉलम नज़र आ रहा है तो इसके अंदर रिक्वायर्ड HCF total लिख देंगे इस पूरे क्वेश्चन का, ठीक है। तो थोड़ी सी बात मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि जो क्वेश्चन होते हैं, जैसे कि अगर ये क्वेश्चन होता हमारे पास और हमें कहा जाता आ, इस पूरे क्वेश्चन का HCF मालूम करो, तो आप डायरेक्ट प्रोसेस से HCF मालूम कर देते, ठीक है, और वो HCF इधर लिख देते, ठीक है। लेकिन इस टेबल को बनाने का मकसद ये है कि आप लोग ये अच्छे से सीख सको कि पी क्यू सिक्सटीन यानी हर एक वैल्यू का HCF कैसे मालूम किया जाता है, तो इससे आपको बेहतर होगा, असूल को समझना आसान हो जाएगा, अच्छे से समझ पाओगे HCF का फंडामेंटल प्रिंसिपल। तो that's why ये बॉक्स बनाया गया, ठीक है। अब ये मालूम कैसे करते हैं उसके ऊपर बात कर लेते हैं। तो देखिए सबसे पहले जैसे कि कहा गया है कि आपने न्यूमेरिकल जो कॉफिशेंट है उसका HCF मालूम करना है। तो न्यूमेरिकल कॉफिशेंट्स कौन से हैं, 16 और 9। तो इनका HCF कैसे मालूम करेंगे, तो जब भी नंबर्स का HCF मालूम करते हैं, ठीक है, तो 16 और 9 ये दो हैं, तो इन दोनों को ऐसे लिखो और एक ऐसा नंबर ढूंढो जो कि इसको भी डिवाइड कर दे और इसको भी डिवाइड कर दे। अब जब आप टू का टेबल पढ़ेंगे 16 चला जाएगा, 9 डिवाइड नहीं होगा, फिर 3 का पढ़ेंगे फिर थ्री डिवाइड हो जाएगा लेकिन 16 डिवाइड नहीं होगा, तो आप फंस जाएंगे। आप कहेंगे ऐसा ऐसा कोई नंबर नहीं है जो कि इन दोनों को डिवाइड कर सके। तो जब भी ऐसा कोई नंबर ना मिले जो कि दोनों को डिवाइड कर सके, तो ऐसे सिनेरियो में आ, ऐसे सिनेरियो में नहीं, हर दो नंबर का एक आ, जैसे कि वन एक ऐसा नंबर है जो कि हर नंबर को डिवाइड कर सकता है, लेकिन वन को हम लिखते नहीं है। जैसे कि अगर कहीं पे लिखा हुआ है पी स्क्वायर, ठीक है, तो इसके साथ वन तो है ना, जब जब हम पी स्क्वायर को ऐड करेंगे पी स्क्वायर के साथ तो हम क्या लिखते हैं, टू पी स्क्वायर। तो वन हमेशा होता है, हम लिखते नहीं हैं। इसी तरह वन जो है हर नंबर का फैक्टर होता है, लेकिन हम लिखते नहीं हैं। अब यहाँ पे क्यों लिखेंगे? क्योंकि ऐसा कोई और नंबर हमारे पास नज़र ही नहीं आ रहा, तो हम खाली तो नहीं लिख सकते ना, यानी सॉरी नज़र नहीं आया, हम यहाँ पे टेबल को खाली तो नहीं रख सकते। तो इसलिए जब कोई नंबर आपको ना मिले ऐसा जो दोनों को डिवाइड करे तो वन आप लिखते हैं, क्योंकि एक्चुअली में वन हर नंबर को डिवाइड कर सकता है। तो देखिए, जैसे कि इस बात को मैं थोड़ा सा अच्छे से बताने की कोशिश करूं, जैसे कि आप क्या मालूम कर रहे हो, HCF मालूम कर रहे हो, किसका, आ, सिक्सटीन का और नाइन का, ठीक है। तो HCF, F का मतलब यहाँ पे क्या है, फैक्टर्स मालूम कर रहे हो सिक्सटीन और नाइन के। तो ये सिक्सटीन है और ये नाइन है। अब सिक्सटीन और नाइन के फैक्टर्स का मतलब क्या कि ऐसे नंबर हमें ढूंढने होते हैं फैक्टर्स में जो कि सिक्सटीन को भी और नाइन को भी डिवाइड कर सके। तो अगर आप सिंगल ही नंबर ढूंढेंगे, जैसे सिक्सटीन है तो टू एट द सिक्सटीन मिल जाएगा, टू फोर ज़ा एट मिल जाएगा, टू टू द फोर मिल जाएगा एंड टू वन ज़ा टू मिल जाएगा। तो क्या मिल गए हमारे पास, हमारे पास मिल गए two multiply by two multiply by two multiply by two. इसी तरह नाइन के फैक्टर्स क्या हो जाएंगे, नाइन के हो जाएंगे थ्री थ्री द नाइन एंड थ्री वन ज़ा थ्री, तो इधर थ्री लिख देंगे, इधर थ्री लिख देंगे। तो अब ये फैक्टर्स तो हैं, लेकिन हमने क्या मालूम करना है, HCF। तो फैक्टर्स तो मालूम करने हैं, लेकिन फैक्टर्स के बाद कॉमन भी देखना होता है। सी का मतलब यहाँ पे क्या है, कॉमन। तो फैक्टर्स में कॉमन यहाँ पे आपको कुछ नज़र नहीं आ रहा, तो ऐसे में क्योंकि वन भी सबका फैक्टर होता है लेकिन हम लिखते नहीं हैं, ठीक है, अ, तो इसलिए जब कोई दो फैक्टर्स आपको कॉमन ना मिले तो उस सिनेरियो में आप वन जो है उसको हाईलाइटेड करते हो और उसको उस जगह पे लिख देते हो। तो आप, आ, दोनों में से किसी तरह से भी इस चीज़ को अंडरस्टैंड कर सकते हो कि जब दो नंबर में कोई भी आपको कॉमन फैक्टर्स ना मिले तो ऐसे सिनेरियो में वन होता है। चाहे तो आप इस Concept से इस बात को जहन में रखो, चाहे तो आप इस Concept से रखो कि जब कोई टेबल ना जा रहा हो सिक्सटीन और नाइन पे तो ऐसे दो या दो से ज़्यादा कोई भी नंबर हो तो वन जो है वो कॉमन फैक्टर होता ही होता है हर नंबर का, ठीक है। तो क्योंकि सिक्सटीन और नाइन के कॉमन फैक्टर हमें नहीं मिल रहे तो इसलिए हम वहाँ पर क्या लिख देंगे, वन लिख देंगे, क्योंकि वन जो है वो तमाम नंबर्स का कॉमन फैक्टर होता है, ठीक है। तो इधर आ गया वन। अब आगे अगर चलें तो HCF ऑफ क्या मालूम करना है, HCF ऑफ पी मालूम करना है, ठीक है। तो पी को अगर हम देखें क्वेश्चंस के अंदर तो पी जो है वो यहाँ पे भी है और इस पॉलिनोमियल के अंदर भी है, तो दोनों Monomial के अंदर मौजूद है पी, तो इसलिए इन, अ, वेरिएबल का HCF मालूम करने का क्या तरीका होता है, जैसे दो पॉलिनोमियल हैं यहाँ पर, ठीक है, या Monomial है यहाँ पर, तो एक, एक के अंदर p की पावर थ्री है और एक के अंदर p की पावर क्या है, वन है। जहाँ कोई कुछ नहीं लिखा होता वहाँ पावर वन होती है। तो वेरिएबल के अंदर ये रूल होता है कि जो लोएस्ट पावर होती है वेरिएबल की वो HCF होता है, ठीक है। तो इधर पी थ्री है और पी वन है, तो इन दोनों में लोएस्ट कौन सी पावर है, पी की पावर वन। तो यहाँ पे आप क्या लिख देंगे HCF में, पी, खाली पी लिख देंगे, क्योंकि ऊपर वन नहीं लिखते ना, ये तो समझाने के लिए लिख रहा हूँ। वन लिखो या ना लिखो इससे फ़र्क नहीं पड़ता। तो इन दोनों के अंदर से HCF क्या आ गया हमारे पास, पी आ गया, ठीक है। इसी तरह और वेरिएबल किसका जिक्र किया गया है यहाँ पर अगर हम देखें तो क्यू का जिक्र किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है क्यू, और इस पॉलिनोमियल में या इस Monomial, Monomial में क्यू स्क्वायर है, तो यहाँ पे क्यू लिख दीजिए, यहाँ पे क्यू स्क्वायर। तो अब आ, ये दो वेरिएबल हैं, इनमें से HCF कौन सा होगा, जो लोएस्ट पावर होती है वेरिएबल की वो HCF होता है। तो यहाँ पे क्यू की पावर वन है, तो यही लोएस्ट है, तो इट्स मीन के यहाँ पे आप क्या लिखेंगे, यहाँ पे ओनली क्यू लिख देंगे, ठीक है। उसके बाद आगे अगर चलेंगे, इसको मिटा देते हैं, तो अब देखिए आर इधर जो है, सॉरी वाइट कलर ले लेता हूँ, इधर आर है इस Monomial में, लेकिन इधर आर मौजूद नहीं है, तो इट्स मीन के अब हम यहाँ पे कुछ नहीं लिखेंगे, क्योंकि HCF के अंदर अगर आप दरमियान में देखें तो कॉमन फैक्टर लिखते हैं, तो जब इसके अंदर आर मौजूद ही नहीं है तो कॉमन तो नहीं हुआ ना, तो इसलिए इस हिस्से को हम या इस बॉक्स को हम खाली छोड़ देंगे क्योंकि आर का HCF नहीं है। अब हम क्या करेंगे, अब हमें रिक्वायर्ड HCF लिखना है। तो रिक्वायर्ड HCF का मतलब क्या हुआ, रिक्वायर्ड HCF का मतलब ये हुआ कि इन दोनों का ओवरऑल HCF कितना हुआ, तो वो क्या होगा, इन सबको आप मल्टीप्लाई कर लोगे, जितने भी ये हमने HCF मालूम किए हैं। तो अब, अब जो HCF मालूम किए हैं वो कौन सा है, वो है वन और वो है पी और वो है क्यू। इन तीनों को अगर मल्टीप्लाई करोगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, ओनली पी क्यू, क्योंकि वन जो है वो तो लिखते ही नहीं है, ठीक है। तो अब यहाँ पे ओवरऑल HCF कितना हो जाएगा, पी क्यू। तो यहाँ पे आप लिख लेंगे पी क्यू, ये, ये, ये स्मॉल पी है, ये कैपिटल पी नहीं है, ऐसा लिख रहा हूँ मैं, ठीक है। तो ये स्मॉल ही समझिएगा, इधर भी मैंने गलत लिखा है, अगर ये बड़ा लग रहा है क्योंकि, तो ये स्मॉल पी है, ठीक है। जो चीज़ें नहीं समझ में आई आपको अगले में समझ में आ जाएंगी। तो सेकंड पार्ट की तरफ चलते हैं। तो ये आपके पास तीन Monomials हैं सेकंड पार्ट में, इन तीनों को मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ ताकि आप लोगों को मैं समझा सकूँ साथ साथ। तो ten P cube Q square R है फर्स्ट Monomial, सेकंड क्या है फाइव पी स्क्वेयर, ठीक है। उसके बाद क्या है क्यू आर, और थर्ड Monomial है हमारे पास fifteen P square Q R square, ठीक है। तो सबसे पहले हमें क्या मालूम करना है, HCF of न्यूमेरिकल कोफिशिएंट। तो न्यूमेरिकल कोफिशिएंट कौन से हैं? वो हैं टेन, फाइव और फिफ्टीन। तो इनका HCF मालूम कर लेते हैं। तो यहाँ पे ऐसे लाइन डालिए टेन, फाइव, फिफ्टीन। तो हमें ऐसा नंबर ढूंढना है जो कि तीनों को डिवाइड कर सके। तो फाइव वो नंबर है, फाइव टू द टेन, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव थ्री द फिफ्टीन, ठीक है। अब इसके बाद कोई भी ऐसा नंबर नहीं है जो कि टू को और थ्री को डिवाइड कर सके, ठीक है। तो वन है, ऑब्वियसली बात है, वन होता है फैक्टर, लेकिन वन को हम तब लिखते हैं जब कोई भी हमें फैक्टर ना मिल रहा हो। तो अभी तो हमें फाइव जो है वो फैक्टर मिल चुका है जो कि कॉमन है, इन तीनों को डिवाइड कर सकता है। तो फाइव हम आ, हमें HCF मिल गया न्यूमेरिकल वैल्यू का, तो यहाँ पे हम फाइव लिख देंगे, ठीक है। उसके बाद अब हम आगे वेरिएबल्स की तरफ चलेंगे, तो इसको मिटा लेते हैं। ये मिटाने के बाद आगे हमें किसको करना है, पी को, यहाँ पे, ठीक है। तो क्वेश्चंस में हमारे पास पी जो है वो तीनों के अंदर यहाँ पे क्या है, पी क्यूब, यहाँ पे क्या है पी स्क्वायर, और यहाँ पे क्या है पी स्क्वायर। तो तीनों के अंदर से जो लोएस्ट फॉर्म है, ठीक है, वो लोएस्ट फॉर्म कौन सी है, पी स्क्वायर जो है वो लोएस्ट फॉर्म है। तो ये जो है जो लोएस्ट फॉर्म वाला वेरिएबल होता है वो HCF होता है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, पी स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। तो आ, यहाँ पे मैं लिख दूंगा स्मॉल पी और इसके ऊपर स्क्वायर डाल दूंगा, ठीक है। तो पी का भी हमें मिल गया, थोड़ा सही तरह नहीं लिखा गया इसको, आ, यहाँ पे पी के ऊपर स्क्वायर आ गया, ठीक है। अब इसके बाद जो है हमें अगला वेरिएबल कौन सा है, क्यू। तो क्यू को फाइंड आउट करना है। तो क्यू को अगर देखें तो यहाँ पे क्या है क्यू स्क्वायर, इधर क्या है हमारे पास ओनली क्यू, और इधर क्या है ओनली क्यू। तो तीनों के अंदर जो है क्यू वेरिएबल की जो लोएस्ट फॉर्म है क्या है, वो वन है, ठीक है। यहाँ पे भी वन है, यानी कि अगर दो दफ़ा वन लिखा हो तो ये चीज़ तो पता ही होनी चाहिए, बस एक जो सबसे लोएस्ट होती है वो हमने लिखनी होती है। तो सबसे लोएस्ट जो है तीनों के अंदर क्यू की पावर वन है, तो ऊपर हम यहाँ पे लिख देंगे ओनली क्यू, क्योंकि वन पावर जो है वो लिखो या ना लिखो फ़र्क नहीं पड़ता। उसके बाद आर को देखा जाएगा, आर जो है तीनों के अंदर मौजूद है या नहीं है। तो आर को अगर मैं देखूँ तो पहले के अंदर आर की पावर वन है, दूसरे के अंदर आर की पावर वन है, तीसरे के अंदर, सॉरी कोमा डाल रहा हूँ, लाइन डालनी चाहिए, आर और आर स्क्वायर. तो ये जो है आ, तीनों वेरिएबल्स मौजूद हैं। तो अब इसमें लोएस्ट फॉर्म कौन सी है, लोएस्ट फॉर्म जो है वो वेरिएबल की आर वन है, ठीक है। तो आर की पावर वन जो है इसको यहाँ पे लिख देंगे, ठीक है। तो ये आर की पावर, सॉरी वन नहीं लिखते, तो ये हमें थर्ड का HCF आर का भी पता चल गया। अब इसके बाद हमें क्या करना है, रिक्वायर्ड HCF मालूम करना है। तो रिक्वायर्ड HCF कैसे मालूम करते हैं, इन तमाम HCF को मल्टीप्लाई कर देंगे तो इस ओवरऑल का HCF बन जाएगा, ठीक है। तो इन सबको मल्टीप्लाई करें तो ये क्या हो जाएगा, फाइव है, पी स्क्वायर है, क्यू है, आर है। तो अगर तीन ये चारों को मल्टीप्लाई करेंगे तो यही बन जाएगा। तो यहाँ पे आ जाएगा फाइव पी स्क्वायर, उसके बाद क्यू और ये साथ में आर आ गया, ठीक है। तो ये इसका आंसर हो गया। उम्मीद करता हूँ ये भी समझ में आ गया होगा। तो थर्ड पार्ट सॉल्व करें तो थर्ड पार्ट को मैं इधर लिख लेता हूँ। यहाँ पे क्या है, fourteen P to the power four, उसके बाद क्यू है are to the power four, उसके बाद कोमा, उसके बाद twenty eight P cube Q R square, उसके बाद थर्ड Monomial है हमारे पास seven P square Q R square, उसके बाद फोर्थ पॉलिनोमियल है twenty one P square Q square R to the power four, ठीक है। तो ये हमारे पास क्वेश्चन आ गया। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले हमें देखना है कॉफिशेंट जो है उसका HCF. तो उसमें अगर हम देखें, मैं कलर चेंज कर लेता हूँ यहाँ पर, तो देखिए हमारे पास 14 है, 28 है, 7 है, 21 है, ठीक है। तो इन चारों का HCF मालूम करना है तो यहाँ पे इन चारों को लिख लीजिए। तो पहला नंबर है 14, दूसरा है 28, तीसरा है हमारे पास 7, फोर्थ है हमारे पास सॉरी 21, ठीक है। तो अब कोई ऐसा नंबर हमें चाहिए जो इन सारों को डिवाइड कर सके। तो 7 वो नंबर है क्योंकि 7 टू द कितना होता है 14, 7 फोर ज़ा 28, 7 वन ज़ा 7 और 7 थ्री द 21 हो गया, ठीक है। उसके बाद अब आगे कोई ऐसा डिजिट नहीं है जो कि इन सारों को एक ही टेबल पे डिवाइड कर सके, ठीक है। तो it's mean के 7 ही बस कॉमन नंबर है, तो यही हमारा HCF हो जाएगा। तो इसलिए सेवन जो है हम इधर लिख लेंगे, ठीक है। तो कोफिशिएंट नंबर्स का मालूम कर लिया, अब वेरिएबल्स की तरफ चलते हैं, ठीक है। तो अब तो आपको समझ में आ गया होगा वेरिएबल्स में सबसे पहले p है, p की p को अगर देखें तो इधर p to the power four है, इधर p to the power three है, इधर p square है, इधर जो है वो भी p square है, ठीक है। तो अब इन सब में जो है लोएस्ट फॉर्म कौन सी है, तो लोएस्ट फॉर्म पी स्क्वायर है, ठीक है। इस चीज़ का तो आपको पता ही होगा कि यानी कि लोएस्ट फॉर्म एक दफ़ा लिखनी होती है, चाहे वो इसको कंसीडर कर लो चाहे वो इसको कंसीडर कर लो, लेकिन आ, जैसे कि इधर पावर फोर है, इधर थ्री है, लेकिन हमें सबसे लोएस्ट चूज़ करनी है तो पी की पावर टू सबसे लोएस्ट फॉर्म है। तो ये हमारे पास HCF आ जाएगा, तो आप यहाँ पे पी स्क्वायर जो है वो लिख लेंगे, ठीक है। तो जैसे पी का हमने HCF मालूम किया, इसी तरह क्यू का HCF मालूम करेंगे। तो क्यू का अगर मालूम करने जाएं तो इधर क्यू की पावर वन है, ठीक है, वन लिखते नहीं है। इधर जो है, इधर भी क्यू की पावर वन है, इधर भी क्यू की पावर वन है और इधर क्यू की पावर टू है, ठीक है। तो इन सब में जो है सबसे लोएस्ट फॉर्म कौन सी है, ऑब्वियसली बात क्यू की पावर वन। तो क्यू की पावर वन है तो वन लिखते नहीं है, तो ओनली क्यू इधर मेंशन कर देंगे, ठीक है। इसके बाद आर वेरिएबल की तरफ चलेंगे हम। आर वेरिएबल की तरफ चलें तो इसको मिटा देते हैं। आर में अगर देखें तो फर्स्ट में are to the power four है, सेकंड में आर स्क्वायर है, थर्ड में भी आर स्क्वायर है और लास्ट में are to the power four है, ठीक है। तो इसमें सबसे छोटी पावर कौन सी है, सबसे लीस्ट एक्सपोनेंट कौन सा है, तो अगर देखा जाए तो आर स्क्वायर है, ठीक है। तो आर स्क्वायर सबसे छोटा है तो इसलिए यहाँ पर हम HCF आर के अंदर आर स्क्वायर लिख देंगे, ठीक है। तो ये भी हो गया। अब ओवरऑल रिक्वायर्ड HCF क्या हो जाएगा, इन सारों को आपस में मल्टीप्लाई कर लो, तो सेवन को मल्टीप्लाई करेंगे पी स्क्वायर से, फिर क्यू से और फिर आर स्क्वायर से। तो जब मल्टीप्लाई करेंगे तो यही आ जाएगा seven P square Q R square, ठीक है। तो ये हमारे पास HCF आ जाएगा। तो इसको हम ऊपर लिख लेते हैं, तो seven P square Q R square, ठीक है। तो इस तरह से आप लोगों का ये HCF भी मुकम्मल हुआ। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन जो है आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आसान है, ज़्यादा मुश्किल है नहीं अगर आपने शुरू में कॉन्सेप्ट्स को समझा है, ठीक है। तो चलिए इसके बाकी पार्ट्स की तरफ चलते हैं। तो बी पार्ट जो है आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है। इस क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं, समझते हैं कि इसमें क्या कहा जा रहा है। इसमें बोला जा रहा है if all common factors with least power of three unknown polynomials, ठीक है। वो ये बोल रहा है कि अगर तमाम common factors with least power, यानी कि कॉमन फैक्टर्स हैं और उन कॉमन फैक्टर्स में लीस्ट पावर के साथ वो मौजूद है कॉमन फैक्टर, ठीक है। और ये कॉमन फैक्टर्स किसके हैं, अननोन पॉलिनोमियल्स के हैं। क्या बात कह रही है, कहा जा रहा है इस क्वेश्चन के अंदर कि तीन पॉलिनोमियल हैं, ये नहीं बताया गया वो कौन सी हैं। जैसे कि ये ब्लैंक बॉक्सेस बना दिए, ये आप समझिए कि ये तीन पॉलिनोमियल हैं जो कि हमें नहीं पता। अब क्वेश्चन वाला बोल रहा है कि इन तीनों के जो कॉमन फैक्टर्स हैं ना, वो मैं बता रहा हूँ क्वेश्चन के अंदर, जो कि कौन कौन से हैं, टू की power two, three, P Q and P plus Q whole का स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पे अगर लिखूँ टू की पावर टू और थ्री पी क्यू और पी प्लस क्यू होल का स्क्वायर, तो then what would be the HCF। तो HCF जो है इन पॉलिनोमियल्स का क्या होगा, ठीक है। दोबारा से क्वेश्चन समझाने की कोशिश करता हूँ। तीन अननोन पॉलिनोमियल्स हैं हमारे पास, ठीक है। उन तीनों अननोन पॉलिनोमियल्स के कॉमन फैक्टर्स मौजूद हैं, ठीक है, और कॉमन फैक्टर्स जो हैं वो लीस्ट पावर के साथ मौजूद हैं, यानी कि ये भी लीस्ट पावर वाला कॉमन, यानी कि कॉमन फैक्टर्स आप लोगों को अगर क्वेश्चन नंबर वन याद है तो सबसे पहले हम कॉमन ढूंढते हैं और फिर कॉमन के अंदर लोएस्ट ढूंढते हैं और उनको मल्टीप्लाई करते हैं ना, ठीक है। तो ये लोएस्ट फॉर्म के अंदर ही मौजूद हैं जितने भी कॉमन फैक्टर्स हैं, ठीक है। तो अब ये बोल रहे हैं कि इनको इस्तेमाल करते हुए आप ये बताइए कि इन तीनों पॉलिनोमियल का HCF जो है वो क्या होगा, ये क्वेश्चन में बोला जा रहा है। तो बहुत आसान है, अगर आपको यही क्वेश्चन काफ़ी बच्चों को हो सकता है यहीं पे समझ में आ जाए। तो देखिए क्वेश्चन में HCF मालूम करने का क्या तरीका होता है। क्वेश्चन में HCF मालूम करने का ये तरीका होता है कि वो जो अननोन पॉलिनोमियल्स हैं, जैसे कि ये तीन अननोन पॉलिनोमियल्स हैं, इनका सबसे पहले क्या मालूम किया जाता है, इन इनके सबसे पहले क्या मालूम किए जाते हैं, फैक्टर्स मालूम किए जाते हैं, ठीक है। फैक्टर्स मालूम करने के बाद दूसरे स्टेप में क्या करते हैं कि कॉमन कौन से हैं वो मालूम करते हैं, ठीक है। जब कॉमन फैक्टर्स आ जाते हैं तो फिर थर्ड में हम क्या करते हैं, जो लोएस्ट फॉर्म वाले कॉमन फैक्टर्स हैं उनको हम लिखते हैं। और फिर फोर्थ स्टेप में क्या करते हैं कि वो जो लोएस्ट कॉमन फैक्टर्स होते हैं उन सबको आपस में मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ठीक है। तो जब वो मल्टीप्लाई हो जाते हैं तो वही हमारा आंसर हो जाता है। तो इन चार Steps को देखें अगर हम, तो हमारे पास क्वेश्चन के अंदर ये वाला स्टेप बता दिया गया है। क्वेश्चन में यही बोला गया है ना कि ये जो है कॉमन फैक्टर्स हैं लीस्ट पावर के साथ, ठीक है, जो कि आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है, ठीक है। तो it's mean के बाकी फिर HCF मालूम करना है तो ऑब्वियसली बात है इनको मल्टीप्लाई आपस में कर लो तो आपके पास HCF आ जाएगा इन तीनों अननोन पॉलिनोमियल्स का। मैंने कोशिश की है क्वेश्चन समझाने की, लेकिन अगर नहीं भी समझ में आई अभी मुझे सॉल्व करने दीजिए, फिर मैं क्वेश्चन नंबर वन के एग्जाम्पल को इस्तेमाल करते हुए और अच्छे से इसको बता दूंगा, तो फिर मुझे पूरा यकीन है कि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को अगर सॉल्व करें तो सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे हम, सबसे पहले तो इधर लिखेंगे सोल्यूशन, ठीक है, या सॉल्व लिख सकते हो। और उसके बाद जो है अब हम यहाँ स्टेटमेंट लिखेंगे, मैं लिख देता हूँ। तो मैंने ये यहाँ पर स्टेटमेंट लिख दी। स्टेटमेंट बिल्कुल क्वेश्चन से आप लोग आ, नोट करके बता सकते हो। जैसे कि मैंने क्या लिखा है, all common factors with least power of three unknown polynomial, ठीक है। यही क्वेश्चन के अंदर बताया गया था तो यही लिख दिया, all common factors with least power of three unknown polynomials. इसके बाद आप ऐसे भी लिख सकते हो, अब वो कौन कौन से हैं आप ऐसे भी लिख सकते हो, आर, आर लिखने के बाद टू की power two, three, P Q और पी प्लस क्यू होल का स्क्वायर, ऐसे भी लिख सकते हो आप, इसको ऐसे भी लिख सकते हो, मुख्तलिफ तरह से बता देता हूँ। इक्वल का साइन डाला और यहाँ पे लिख दिया टू की पावर टू और सेकंड जो कॉमन फैक्टर है लीस्ट पावर के साथ वो थ्री है। उसके बाद जो है वो क्या है, तो यहाँ पे आप लिख दीजिए पी क्यू, ठीक है। उसके बाद जो कॉमन फैक्टर है वो कौन सा है, पी प्लस क्यू होल का स्क्वायर, तो पी प्लस क्यू होल का स्क्वायर। तो आप ऐसे भी लिख सकते हो, ये पूरी लाइन सीधी लिख दो और उसके बाद, यानी I hope ये चीज़ तो आपको समझ में आई होगी। तो सबसे पहले जो गिवन डेटा है क्वेश्चन का, कि क्वेश्चन में यही चीज़ बताई गई थी ना कि अननोन पॉलिनोमियल जो हैं उनके तीन आ, ये लीस्ट पावर के साथ कॉमन फैक्टर्स हैं, तो ये लिख लिया। ये लिखने के बाद अब हमें पता है कि हमें क्या मालूम करना है, हमें मालूम करना है HCF, और HCF मालूम करने के लिए जितने भी लीस्ट पावर के साथ कॉमन फैक्टर्स हैं उन सबको मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो अब मैं यहाँ पे क्या स्टेटमेंट लिखूंगा, तो ये मैंने स्टेटमेंट लिख ली, then HCF would be, तो HCF वुड बी आप ऐसे भी लिख सकते हो, then HCF of unknown polynomials आप ऐसे भी लिख सकते हो। तो वो कितना हो जाएगा HCF, इन सबको आपस में मल्टीप्लाई कर दो, तो टू की पावर टू मल्टीप्लाई कितना हो जाएगा थ्री, मल्टीप्लाई कितना हो जाएगा क्यू, मल्टीप्लाई कितना हो जाएगा पी प्लस क्यू होल का स्क्वायर। तो जब इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो टू की पावर कितना आ जाएगा फोर, यानी टू टू द फोर, और फोर थ्री द कितना हो जाएगा ट्वेल्व, ठीक है। तो सारे नंबर्स का सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आंसर हो जाएगा, पी क्यू वैसे का वैसा रहेगा और ये भी आप वैसे का वैसा लिख दो, क्योंकि आपने HCF मालूम करना था तो ये जो है वो HCF है किसका, आ, वो जो अननोन पॉलिनोमियल्स क्वेश्चन में बताई गई थी उसका। तो सी पार्ट जो है आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है, इसको पढ़ लेते हैं। इसमें क्या बोला जा रहा है, इसमें बोला जा रहा है राइट एनी टू पॉलिनोमियल्स, कोई सी दो पॉलिनोमियल्स लिखो ऑफ योर चॉइस, अपनी मर्जी की, हैविंग HCF एज वन, जिसका HCF जो है वो वन हो, ठीक है। तो आसान सा ट्रांसलेशन है, क्वेश्चन है कि दो पॉलिनोमियल बतानी है जिनका HCF जो है वो वन हो, ठीक है। तो ऐसी काफ़ी सारी पॉलिनोमियल्स होती हैं जिनका HCF वन होता है। अगर आपको क्वेश्चन नंबर वन का आ, ए पार्ट के अंदर पहला पहला पार्ट नज़र याद जहन में आ रहा है तो वहाँ पे दो पॉलिनोमियल्स थे जिनका HCF वन था, लेकिन मैं यहाँ पे वो पॉलिनोमियल्स लिखूँगा जो कि आपके क्वेस्ट आंसर के तौर पर लिखी हुई हैं बुक में पीछे, ठीक है। और बताता हूँ वजह कि क्यों वो लिखी हैं, ठीक है। तो सबसे पहले सॉल्व लिखेंगे, सॉल्व लिखने के बाद एक स्टेटमेंट लिख देते हैं। तो ये मैंने स्टेटमेंट लिख दी, two polynomials with HCF as one are. वो दो पॉलिनोमियल्स कौन सी हैं जिनका HCF वन होगा, एक कर लेते हैं एक्स प्लस वाई होल का स्क्वायर और एक कर लेते हैं एक्स माइनस वाई होल का स्क्वायर, क्योंकि दो पॉलिनोमियल ये हैं इनका HCF वन होगा, ठीक है। तो आप कैसे इस बात को समझ सकते हैं अब कि HCF वन होगा, तो क्योंकि इनमें कॉमन फैक्टर कोई भी नहीं है। जैसे मिसाल के तौर पे x प्लस वाई है एक पॉलिनोमियल होल का स्क्वायर, x माइनस वाई होल का स्क्वायर एक ये है, ठीक है। तो इसको सबसे पहले क्या करते हैं, फैक्टराइज करते हैं। वैसे ये पहले से फैक्टर की फॉर्म है, लेकिन चलो आपको लिख के दिखाऊं तो चलो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं ना। तो x plus y, x plus y, इसको x माइनस वाई और x माइनस वाई ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। तो अब कॉमन फैक्टर है इन दोनों में, इन दोनों में कुछ भी कॉमन फैक्टर नहीं है, ठीक है। लेकिन वन एक ऐसा नंबर है जो हर वैल्यू का या हर नंबर का फैक्टर होता है, क्योंकि वन के साथ सबको डिवाइड किया जा सकता है। तो इसलिए जहाँ कुछ आप इस बात को ऐसे भी जहन में रख सकते हो, जहाँ कुछ कॉमन फैक्टर नहीं होता वहाँ पे वन कॉमन फैक्टर होता है, ठीक है। तो चाहे ऐसे याद कर लो। तो इसलिए क्योंकि इन दोनों के अंदर कोई कॉमन फैक्टर नहीं है इन दोनों पॉलिनोमियल के अंदर, इसलिए इसका फैक्टर जो है वो क्या होगा, वन होगा, ठीक है। तो आई होप समझ में आप लोगों को आ गया होगा। इसको मिटा देते हैं तो ये आपका आंसर हो गया। यहाँ पे आप a minus b, a plus b भी लिख सकते हैं और वैल्यूज़ पॉलिनोमियल्स भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो इसीलिए आंसर में आगे ई टी सी भी लिखा हुआ है कि वगैरह वगैरह, ठीक है। तो चलिए ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा, अगले की तरफ चलते हैं। तो डी पार्ट जो है आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसमें क्या बोला जा रहा है, the only common factor of two polynomials is m minus n.
कि दो पॉलिनोमियल हैं हमारे पास और उन दो पॉलिनोमियल्स के अंदर एक ही कॉमन फैक्टर है और वो कौन सा है, m माइनस एन, ठीक है। क्वेश्चन के इस हिस्से में ये बात की जा रही है, अगले हिस्से में क्या बोला जा रहा है, एंड और the only uncommon factor is m square plus n square, और एक ही अनकॉमन फैक्टर है जो कि m square plus n square है, ठीक है। आगे क्या बोल रहे हैं, can you guess the unknown polynomials, क्या अब आप इस इंफॉर्मेशन को इस्तेमाल करते हुए गेस कर सकते हो कि वो अननोन पॉलिनोमियल्स कौन सी हैं, ये क्वेश्चन में कहा जा रहा है। तो ट्रांसलेशन की हद तक समझ में आ गया, थोड़ा कॉन्सेप्चुअल भी बताने की कोशिश करता हूँ कि क्या कहा जा रहा है। देखिए, the only common factor of two polynomials, तो दो पॉलिनोमियल्स की बात की जा रही है। तो हम ऐसा कर लेते हैं, जैसे ये बॉक्स है, पी से पॉलिनोमियल समझने के लिए रख लेते हैं, ये पॉलिनोमियल वन है फॉर एग्जांपल, ये जो है पॉलिनोमियल टू है, ठीक है, ये दो पॉलिनोमियल है, ठीक है। और इन दोनों पॉलिनोमियल के साथ साथ क्या बताया गया है कि कॉमन फैक्टर भी एक ही है हमारे पास, m माइनस एन। तो कॉमन फैक्टर का मतलब क्या होता है कि अगर m माइनस एन जो है वो कॉमन फैक्टर है तो m माइनस एन जो है वो पॉलिनोमियल वन में भी मौजूद होगा फैक्टर के तौर पर, और m माइनस एन जो है वो पॉलिनोमियल टू में भी मौजूद होगा फैक्टर के तौर पर। तभी तो ये हम कह सकते हैं कि m माइनस एन जो है वो कॉमन है, ठीक है, और एक ही ऐसा फैक्टर है, तो इट्स मीन कि ये हमारे कॉमन फैक्टर है दोनों पॉलिनोमियल के, ठीक है, जो कि अभी हमें नहीं मालूम। अब आगे वो कह रहे हैं कि अनकॉमन फैक्टर भी है जो कि m प्लस एन है, तो अगर m प्लस एन को मैं इधर लिख दूं आ, तब भी कोई बात नहीं है, क्योंकि अनकॉमन जो है वो उसने ये नहीं कहा दोनों में से किसके अंदर मौजूद है, बस ये बताया कि एक अनकॉमन फैक्टर भी है। तो अगर आप पॉलिनोमियल वन के अंदर आप शामिल कर देंगे m square plus n square तब भी कोई मसला नहीं होगा, अभी भी क्वेश्चन बिल्कुल सही है। क्यों? क्योंकि आ, ये दो पॉलिनोमियल आ गए और इन दोनों के अंदर ये कॉमन आ गया और ये अनकॉमन आ गया, ठीक है। और अगर मैं m square plus n square को नीचे वाले के साथ फैक्टर बना दूं, ठीक है, m square plus n square, तब भी कोई मसला नहीं है क्योंकि अभी भी ये कॉमन है और ये अनकॉमन है, ठीक है। तो क्वेश्चन हमारे पास स्टेटमेंट की सूरत में था, उसको हमने मैथमेटिकली रिटन फॉर्म में लिख लिया। अब क्वेश्चन के अंदर क्या कहा गया है, क्वेश्चन के अंदर ये बोला गया है कि ये पॉलिनोमियल वन और पॉलिनोमियल टू कौन सी होंगी ये गेस करो। तो अब ये आसान सी बात होगी क्योंकि आ, ये दो फैक्टर्स हैं और ऊपर एक फैक्टर है, तो इट्स मीन के पॉलिनोमियल जो है आ, वो ये तीनों ही होंगी। जैसे कि पॉलिनोमियल वन जो है वो क्या होगी, m माइनस एन, ठीक है, और अब कोमा आ जाएगा, ठीक है, एक पॉलिनोमियल ये होगी और सेकंड पॉलिनोमियल कौन सी होगी, m माइनस एन और m square plus n square. Second polynomial हमारी ये होगी, ठीक है। ऐसा क्यों मैं कह सकता हूँ? क्योंकि आप देखिए एक पॉलिनोमियल ये होगी और एक ये होगी, तभी तो m माइनस एन कॉमन होगा और m square plus n square uncommon होगा, ठीक है। आई होप समझ में आपको आया होगा, Concept मैंने दिया है। इसको सॉल्व कैसे करेंगे रिटन फॉर्म में लिखूंगा तो शायद और अच्छे से समझ में आए। तो सबसे सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, सबसे पहले इधर लिखते हैं सोल्यूशन या फिर सॉल्व, उसके बाद स्टेटमेंट्स की सूरत में हमें बताना होगा। जैसे कि ये मैंने स्टेटमेंट में लिख दिया ओनली कॉमन फैक्टर, ठीक है। तो एक ही कॉमन फैक्टर है, वो क्या है, m माइनस एन, तो यहाँ पे आप लिख लेंगे m माइनस एन, ठीक है, क्वेश्चन में आप देख सकते हो। उसके बाद एक ही अनकॉमन फैक्टर है, वो भी लिख लेते हैं। तो ये लिख लिया मैंने ओनली अनकॉमन फैक्टर, वो क्या है हमारे पास m square plus n square, ठीक है। अब कॉमन भी लिख लिया क्वेश्चन का, अनकॉमन भी लिख लिया। अब रिक्वायर्ड पॉलिनोमियल या दूसरे लफ्ज़ों में अननोन पॉलिनोमियल्स कौन सी हैं वो लिखनी होंगी, तो स्टेटमेंट लिख लेता हूँ। तो ये मैंने स्टेटमेंट लिख ली। देन टू पॉलिनोमियल्स आर, आप ये भी लिख सकते हैं। देन रिक्वायर्ड पॉलिनोमियल्स आर, आप ये भी लिख सकते हैं। Then two unknown polynomials are, ये भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो अननोन कौन सी होगी, एक तो होगी m माइनस एन क्योंकि ये कॉमन है दोनों में होगा। उसके बाद कोमा आएगा, कोमा ज़रूर डालिएगा क्योंकि कोमा इस चीज़ को रिप्रेजेंट कर रहा है कि एक पॉलिनोमियल ये है और दूसरी कौन सी होगी, दूसरी होगी m माइनस एन और m square plus n square, दूसरी ये होगी, ठीक है। तो ये हमारे पास आंसर हो जाएगा। बस ये कॉन्सेप्चुअल है, उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा। आ, तो इसने क्वेश्चन में दो पॉलिनोमियल्स की बात की थी, ठीक है। तो दो पॉलिनोमियल्स में से एक पॉलिनोमियल ये हो गई, एक पॉलिनोमियल ये हो गई। और जैसे कि क्वेश्चन में कहा था कि कॉमन जो है वो क्या है, m माइनस एन, तो m माइनस एन इसमें भी है, m माइनस एन इसमें भी है, और अनकॉमन जो है वो कौन सा, m square plus n square, वो चाहे इसके साथ शामिल कर लो चाहे इसके साथ कर लो, वो मसला नहीं है, ठीक है। तो ई पार्ट जो है वो आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है। इस क्वेश्चन में क्या बोला जा रहा है कि can you guess HCF, कि आप HCF गेस कर सकते हो, HCF का अंदाज़ा लगा सकते हो ऑफ टू पॉलिनोमियल्स, आ, दो पॉलिनोमियल्स का, जिसमें से एक पॉलिनोमियल है x cube plus five x plus one and दूसरी पॉलिनोमियल है one plus five x plus x cube, without any procedure, किसी भी प्रोसीजर को इस्तेमाल किए बिना, ठीक है। आ, क्या मतलब हुआ कि x cube plus five x plus one एक पॉलिनोमियल ये है और एक है one plus five x plus x cube, ये दो पॉलिनोमियल हैं। इन दोनों पॉलिनोमियल्स का HCF बता दो बिना सॉल्व किए, बिना हल किए, बिना किसी प्रोसीजर के। तो इनका HCF क्या होगा, इनका HCF यही होगा x square plus five x plus one, ठीक है, ये HCF होगा। अब मुझे कैसे पता चला ये HCF होगा, बिकॉज जब भी दो पॉलिनोमियल सेम होती हैं, एक जैसी होती हैं, तो उनका HCF वो खुद होती हैं, ठीक है। जैसे ये और ये एक जैसी हैं, बस इनमें फ़र्क जो है वो अरेंजमेंट का है। इधर एक्स क्यूब पहले है, इधर बाद में है, इधर वन जो है एंड में है, इधर पहले है, लेकिन ये है एक ही, आ, एक ही पॉलिनोमियल, ठीक है। ये बिल्कुल ऐसे ही बात है जैसे ए प्लस बी बराबर होता है बी प्लस ए के, ठीक है। ये आपने सीखा ना, तो अरेंजमेंट से फ़र्क नहीं पड़ता। तो आ, नई बात है, जहन में रखने वाली बात है, आप याद रखिएगा कि जब भी दो पॉलिनोमियल एक जैसी होती हैं, बस तरतीब का फ़र्क हो, तो उस सिनेरियो के अंदर उनका HCF वो खुद ही होती हैं, ठीक है। इस बात को अगर मैं थोड़ा सा समझाने की भी कोशिश करूं तो देखिए, आ, जैसे स्केयर के अंदर समझ लेते हैं इस बात को। आ, यहाँ पे लिख लूँ मैं x square plus two x y plus one और यहाँ पे लिख लूँ one plus two x y plus x square, ठीक है। तो अब आपको पता है कि ये एक्स प्लस वन होल का स्केयर के इक्वल आती है ये पॉलिनोमियल, आ, और ये भी एक्स प्लस वन होल के स्केयर के इक्वल आती है, क्योंकि फार्मूला लग रहा है ना यहाँ पर, ठीक है। या इसको मैं और आसान करूँ, ठीक है, इसको हम फार्मूले के शेप में लिख लेते हैं, जैसे a प्लस, सॉरी इस तरतीब में लिखना है, a plus two a b plus b square. अब आपको जहन में शायद आए b square plus two a b plus a square, ठीक है। तो इनका जो, आ, HCF है वो यही होगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये एक जैसी हैं। अगर इसको HCF वैसे मालूम करके भी देखें, a square plus two a b plus b square, तो इसको फैक्टराइज फॉर्म में लिखेंगे तो आ, कैसे लिखेंगे, ए प्लस बी होल का स्क्वायर, ऐसे लिखेंगे ना फैक्टराइज फॉर्म में। आ, ये विदाउट फैक्टराइज फॉर्म में है और इसकी फैक्टराइजेशन, फैक्टराइजेशन हो गई तो ए प्लस बी होल का स्क्वायर, ये आंसर आ जाएगा। तो अब देखिए इसका भी यही फैक्टर्स बनेंगे और b square plus two a b plus a square, इसके भी फैक्टर्स जो हैं वो ये दोनों ही बनेंगे, सॉरी आ, ये दोनों ही बन जाएंगे। तो अब ऐसे सिनेरियो में आप क्या चीज़ नोट करेंगे, वो ये कि इसका और इसका दोनों का HCF यही होगा, क्योंकि देखें दोनों के अंदर मौजूद है ए प्लस बी होल का स्क्वायर। तो HCF क्या हो जाएगा, HCF हो जाएगा ए प्लस बी होल का स्क्वायर, ठीक है। तो अगर देखा जाए तो ये HCF जो है वो इसके और इसके इक्वल ही तो है, तो बेसिकली ये फार्मूला है, ठीक है। तो इसको मिटा देता हूँ, शायद कंफ्यूजन क्रिएट करे। तो ए प्लस बी होल के स्क्वायर को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, हम ऐसे भी लिख सकते हैं। तो इसलिए ये कहने में कोई हर्ज नहीं कि जब भी आ, कोई भी दो पॉलिनोमियल मौजूद हों और एक जैसी हों तो उनका HCF जो होता है वो खुद ही होता है उनमें से एक पॉलिनोमियल एक बार लिख दीजिए और आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो ये तो हो गया सारा Concept. अब बात कर लेते हैं कि इसको सर लिखेंगे क्या आंसर के तौर पर। तो यहाँ पे एक लाइन लिख दीजिए आप, ये मैंने लाइन लिख दी, सिंस पॉलिनोमियल्स आर सेम, अगरचे या क्योंकि पॉलिनोमियल्स एक जैसी हैं, सो देयर HCF इज़ क्या हो जाएगा, जो पॉलिनोमियल दी गई है उनमें से एक को लिख दीजिए एक बार, तो x cube plus five x plus one, तो ये हमारे पास HCF आ जाएगा। तो अब आप, आप बिना प्रोसीजर के ही किसी भी क्वेश्चन के अंदर ये बात बता सकते हैं कि पॉलिनोमियल्स एक जैसी हैं तो उनका HCF, उनमें से एक पॉलिनोमियल को एक बार लिखो और वो HCF कहलाएगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। तो क्वेश्चन नंबर टू से क्वेश्चन नंबर नाइन तक आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहे होंगे, ठीक है। अब ये क्वेश्चन जो है अलग तरह से सॉल्व होंगे। हम सबसे पहले इसके कॉन्सेप्ट्स के ऊपर बात कर लेते हैं थोड़ी सी, क्योंकि वो ज़रूरी है कि इन एक्सप्रेशंस को क्या कहा जाता है और किन Steps के तहत इन्हें सॉल्व किया जाएगा, ठीक है। तो ये दो बातें आपको सीखनी होंगी। जैसे कि क्वेश्चन पढ़ूँ तो इसमें बोला जा रहा है फाइंड द HCF, आपने HCF मालूम करना है इन तमाम क्वेश्चंस का of the following by factorization, factorization के मेथड को इस्तेमाल करते हुए, ठीक है। तो इन सारे एक्सप्रेशंस का या क्वेश्चंस का आपने HCF ही मालूम करना है फैक्टराइजेशन के मेथड को इस्तेमाल करते हुए, ठीक है। ये बात तो आसान सी थी। अब पहली बात सीखने की ये है कि ये जो जितनी भी एक्सप्रेशंस आपको नज़र आ रही हैं, जैसे कि ये एक्सप्रेशन है, इन्हें कंपाउंड एक्सप्रेशन कहा जाता है। कंपाउंड एक्सप्रेशन क्यों कहा जाता है? क्योंकि इधर दो या दो से ज़्यादा टर्म भी नज़र आ रही हैं आपको। जैसे इधर twelve x square plus x minus one, ये थ्री टर्म है, ठीक है। इसी तरह यहाँ पे देखेंगे एक्स प्लस वाई दो टर्म है, जबकि क्वेश्चन नंबर वन के अंदर जो है आपने Monomials पढ़ा था और Monomials एक टर्म पर डिपेंड करती हैं। तो फ़र्क आपने जानना है कि कंपाउंड एक्सप्रेशन का मतलब सिर्फ इतना है कि इधर दो टर्म्स या दो से ज़्यादा टर्म्स वाली एक्सप्रेशंस या पॉलिनोमियल आपको दी गई हैं। तो दो या दो से ज़्यादा टर्म्स वाली एक्सप्रेशंस को कंपाउंड एक्सप्रेशन कहा जाता है। तो कंपाउंड एक्सप्रेशन आपने समझ लिया। अब इनका HCF कैसे मालूम करते हैं, तो तीन स्टेप ही हैं, जैसे Monomial के Steps थे, मैं आपको स्क्रीन पर दिखा देता हूँ। तो इस वक्त स्क्रीन के ऊपर आप लोगों को Steps नज़र आ रहे होंगे, जैसे कि HCF of compound polynomial expression. तो जैसे कि मैंने बताया था कंपाउंड पॉलिनोमियल एक्सप्रेशन किसे कहा जाता है, समझ गए होंगे। HCF मालूम करने के तीन तरीके हैं, आप लोग पढ़ लीजिएगा। मैं सिंपल लफ्ज़ों में बता देता हूँ कि इधर क्या कहा गया है। पहले स्टेप में ये बताया गया है कि सबसे पहले each expression in complete factored form, के हर एक्सप्रेशन को आपने फैक्टराइज करना है, फैक्टर की शक्ल में लिखना है। उसके बाद जो रिपीटेड फैक्टर होगा उसको आपने लिखना है पावर की शक्ल के अंदर, ठीक है। तो सबसे पहले एक्सप्रेशन को आपने क्या करना है, फैक्टराइज करना है और फैक्टर की फॉर्म में लिखने के बाद उसको पावर में कन्वर्ट करना है। और दूसरे स्टेप में आपने जो सबसे छोटा कॉमन फैक्टर्स के अंदर पावर वाला एक्सप्रेशन होगी उसको सेलेक्ट कर लेना है, अलग कर लेना है और उसके बाद उन सबको मल्टीप्लाई कर देना है, जैसे कि पिछले Monomials के अंदर आपने किया था। तो एक बार आपने पढ़ लिया, देख लिया, अब इसी Steps को फॉलो करते हुए चलिए क्वेश्चन नंबर टू जो है उसे सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर टू आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है। तो Concept आप लोग सीख चुके होंगे। हमने क्या करना है, इन कंपाउंड एक्सप्रेशंस की HCF मालूम करनी है, ठीक है। तो HCF मालूम करने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो इधर लिखते हैं सोल्यूशन, तो हम सोल्यूशन लिख लेंगे। उसके बाद हमारे पास दो पॉलिनोमियल हैं या दो एक्सप्रेशन हैं, तो वन बाय वन हम पहले इनको फैक्टराइज करते हैं, क्योंकि फैक्टराइजेशन के मेथड से HCF मालूम करना है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लिख लेते हैं x प्लस वाई होल का स्क्वायर, ठीक है। तो तीन स्टेप हैं जो कि मैंने आप लोगों को पीछे दिखाए थे कि तीन Steps का इस्तेमाल करते हुए आप जो है आ, इनको इनका HCF जो है वो मालूम कर सकते हैं। तो पहले स्टेप में क्या करते हैं कि आ, दी गई एक्सप्रेशन की या पॉलिनोमियल की हम फैक्टराइजेशन करते हैं, यानी कि फैक्टर्स मालूम करते हैं। तो ये आ, जो पॉलिनोमियल है हमारे पास ऑलरेडी फैक्टर्ड की फॉर्म में है, ठीक है। फैक्टर्ड का मतलब क्या होता है कि कोई चीज़ मल्टीप्लाई की शक्ल में हो, जैसे x प्लस वाई होल का स्क्वायर है तो ये पहले से ही फैक्टर्स की फॉर्म में है ना, x प्लस वाई और इंटू एक्स प्लस वाई, तो इसको मज़ीद करने की ज़रूरत नहीं है। तो हम ऐसे ही यहाँ पे लिख देंगे x प्लस वाई होल का स्क्वायर, ठीक है। काफ़ी टीचर्स जो हैं वो क्या करते हैं, आ, इसको इस शक्ल में लिख देते हैं, तो उसका फ़ायदा नहीं है, क्योंकि Steps में मैं आपको Steps भी दिखा देता हूँ। जैसे कि ये Steps हैं हमारे पास, इसमें साफ बताया गया है कि हर एक्सप्रेशन को आपने फैक्टराइज करना है, फैक्टर्स की शक्ल में चेंज करना है, और उसके बाद जो रिपीट हो रहे हैं फैक्टर उनको आपने पावर की शक्ल के अंदर जो है कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो अब आप देखिए ये हमारा क्वेश्चन नंबर टू है, इसमें x plus y, x plus y जो है फैक्टर्स की फॉर्म में है और ये रिपीट हो रहे हैं, मतलब दो दफ़ा लिखे हुए हैं एक ही एक्सप्रेशन को, तो इसको पावर की फॉर्म में लिखना है, ठीक है। तो इसको इस तरह से मेरे मुताबिक नहीं लिखेंगे, आ, इसको हम आ, इसी तरह पावर की सूरत में लिख देंगे, ठीक है। तो जो पहले से फैक्टराइज हुई हुई है तो उसको कैसे फैक्टराइज कर सकते हैं हम, ठीक है। तो ये जो पॉलिनोमियल एक्सप्रेशन थी इसको फैक्टर्स की फॉर्म में हमने चेंज कर दिया, या पहले से ऐसे थी तो वैसे का वैसा लिख दिया। उसके बाद अगली हम कंपाउंड एक्सप्रेशन देखेंगे, वो कौन सी है, वो अगर देखें तो वो है x square minus y square, ठीक है। तो अब ये एक्सप्रेशन है जो कि फैक्टराइज हो सकती है। अब ये कैसे फैक्टराइज होगी, आप लोगों ने एक फार्मूला देखा होगा a square minus b square, और ये किसके इक्वल होता है, ये बराबर होता है a plus b into a minus b, ठीक है। यानी कि आप पीछे 4.1 और 2 के अंदर सीख चुके हैं, ये एक्सप्रेशन थी और ये हमने इसको फार्मूला इस्तेमाल करते हुए फैक्टर्स की फॉर्म में लिख दिया, ठीक है। तो ये भी ऐसा ही है, इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, एक्स प्लस वाई into x minus y, ठीक है। क्यों? क्योंकि इस फार्मूले का इस्तेमाल करते हुए, I hope मुझे ये बात जहन में आ रही है कि अच्छे से आपने 4.1 और 2 की होगी तो ये बात समझ में आ रही होगी। तो ये एक्सप्रेशन थी, फार्मूला इस्तेमाल किया तो ये इसके फैक्टर्स बन गए, ठीक है। अब इसमें कोई रिपीट तो नहीं हो रहा ना, जैसे कि इसमें रिपीट हो रहा था एक्स प्लस वाई दो दफ़ा थी, तो इसमें एक्स प्लस वाई एक दफ़ा है, एक्स माइनस वाई एक दफ़ा है, तो क्योंकि रिपीट नहीं हो रही तो इसको ऐसे का ऐसे ही रहने देंगे। तो पहला स्टेप हमारा क्या हुआ कि हमने फैक्टर्स की फॉर्म में चेंज किया एक्सप्रेशन को, और उसके बाद हमने क्या किया कि पावर के अंदर चेंज किया जो भी रिपीट हो रहे थे। तो पहले स्टेप में ये दो काम ही आप करते हैं। सेकंड स्टेप में आप क्या करते हो, जो आ, दोनों के अंदर कॉमन फैक्टर्स होते हैं लीस्ट पावर के साथ, वो आप लिख लेते हो, ठीक है। तो वो आ, मैं स्टेटमेंट लिख देता हूँ, उसके बाद वो भी कर लेते हैं। तो ये मैंने स्टेटमेंट लिख ली common factors with least power, ठीक है। तो अब इसमें कॉमन फैक्टर्स कौन से हैं हमारे पास, आ, देखिए एक्स प्लस वाई इधर भी है और x plus Y इधर भी है, यानी कि दोनों एक्सप्रेशन का फैक्टर मौजूद है x plus Y की सूरत में। तो ये तो हमें पता चल गया कॉमन फैक्टर कौन सा है, ठीक है। अब देखेंगे कॉमन के अंदर लीस्ट पावर वाला, तो यहाँ पे x plus Y whole की पावर टू है और यहाँ पे x plus Y whole की पावर जो है वो वन है। जहाँ कुछ नहीं होता वहाँ क्या लिखा होता है, वन लिखा होता है। तो it's mean के x plus Y whole की पावर टू और x plus Y whole की पावर वन, इनमें से लोएस्ट पावर वाले कौन सा एक्सप्रेशन है, ये वाला एक्सप्रेशन है। तो ये हम अलग करके लिख लेंगे, ठीक है। तो कॉमन भी ढूंढ लिया हमने और लोएस्ट भी ढूंढ लिया। तो अब मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा, अब मैं यहाँ पर लिखूंगा x plus Y, ठीक है, बस ये लिख दूंगा। ब्रैकेट डालने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, डाल भी दो तो कोई मसला नहीं है। ब्रैकेट हम तब डालते हैं यूजली जब हम ऊपर पावर लिखते हैं या फिर साथ में कुछ और मल्टीप्लाई हो रहा हो, ठीक है। तो एक ही हमारे पास ये एक्सप्रेशन थी जो दोनों में थी और लीस्ट पावर के साथ आ, इसकी पावर वन है, वन हम लिखते नहीं हैं तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आ, यानी सेकंड स्टेप में आपने क्या ढूंढना था, कॉमन फैक्टर ढूंढने थे और लीस्ट पावर के साथ उन्हें लिखना था, ये भी हो गया। थर्ड में हम क्या करते हैं, जितने भी कॉमन फैक्टर लीस्ट पावर के साथ होते हैं उनको मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है। तो अब हम आ, है ही एक, तो इसको क्या ही मल्टीप्लाई करेंगे, तो इसलिए यही हमारा HCF आ जाएगा, ठीक है। काफ़ी सारे फैक्टर्स हों कॉमन तो फिर हम उसके अंदर से उनको मल्टीप्लाई करके लिखेंगे ना, जैसे अगले क्वेश्चंस में ये बात आपको और अच्छे से समझ में आएगी। तो यहाँ पे है ही एक फैक्टर हमारे पास, तो वो ही हमारा HCF हो जाएगा। तो स्टेटमेंट लिख देता हूँ। तो ये मैंने स्टेटमेंट लिख दी रिक्वायर्ड HCF। तो रिक्वायर्ड HCF कौन सा हो जाएगा, x plus Y ही हमारा वो HCF है जो कि क्वेश्चन में मालूम करने को कहा गया था। तो ये तीन Steps जो हैं ये आपको मैंने पीछे बता भी दिए थे, बुक में दिखा भी दिए हैं। तो टीचर्स आपकी मर्ज़ी है, टीचर्स जैसा कहते हैं वैसे करिए, लेकिन मेरे मुताबिक ये मेथड ज़्यादा अच्छा है और ये मेथड जो है आपकी एग्जाम्पल्स के अंदर भी मौजूद है। तो मैंने ये अपनी तरफ से नहीं बनाया, आपके एग्जाम्पल्स में ही ये मेथड मौजूद है, वहाँ से ही हर चीज़ उठा के आपका ये क्वेश्चन सॉल्व किया, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री है उसको करते हैं, और जो चीज़ अच्छे से समझ में नहीं आई उसमें समझ में आ जाएगी आप लोगों को। तो क्वेश्चन नंबर थ्री आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है। आ, तो ये हमारे पास एक एक्सप्रेशन है, ये है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करना है, इनको फैक्टराइज करना है। तो यहाँ पे लिखेंगे सबसे पहले सोल्यूशन। तो पहले एक को फैक्टराइज करें, एक एक्सप्रेशन लिखें तो a माइनस बी होल का क्या है हमारे पास, क्यूब। तो हमने क्या करना है, इसके फैक्टर्स बनाने हैं, ठीक है। तो इसके फैक्टर्स ये ऑलरेडी जो है फैक्टर्स की फॉर्म में ही मौजूद है, ठीक है। इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं a minus b into a minus b into a minus b, लेकिन इन दी एंड फिर आपको इसको ऐसे ही लिखना होगा ए माइनस बी होल का क्यूब, क्योंकि स्टेप्स के अंदर मैंने आपको बताया था कि फैक्टर्स को जब जो सिमिलर फैक्टर्स होते हैं उनको एक होल की पावर में इकट्ठा लिखा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे तीन दफ़ा थे ए माइनस बी, तो उसको इकट्ठा ऐसे ही लिखेंगे। तो आप ऐसे लिख लो या फिर डायरेक्ट इसको, क्योंकि हमें पता है पहले से फैक्टराइज है तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं ए माइनस बी होल का क्यूब दोबारा से, ठीक है। तो मेरा मेन मकसद आपको समझाना है, इस काबिल बनाना है कि आप अपने टीचर्स के मेथड को भी समझ सको और ख़ुद भी फैसला कर सको मुझे कैसे करना चाहिए या किसकी बात सही लग रही है, ठीक है। तो ये फैक्टर्स की सूरत में कन्वर्ट हो गया, हाईएस्ट पावर में भी पहले से था तो वो भी लिख दिया। उसके बाद सेकंड एक्सप्रेशन हमारे पास है क्या, a square minus two a b और फिर प्लस बी स्क्वेयर, ठीक है। तो इसको अब हमने फैक्टराइज करना है। तो इसको फैक्टराइज कैसे करेंगे, अगर आपको जहन में फार्मूला आए तो आपको याद आना चाहिए, दरमियान में माइनस है तो ए माइनस बी होल का स्क्वायर, ये फार्मूला होता है किसके equal, a square minus two a b plus b square, ठीक है। तो आ, अगर कहीं पे ऐसे लिखा हो तो हम ऐसे लिख सकते हैं, और अगर कहीं पे ऐसे लिखा हो तो ये हम इस शक्ल में लिख सकते हैं। ये फार्मूला है क्योंकि फार्मूले के एक एंड दूसरे एंड के इक्वल होता है, इसीलिए इक्वल का साइन है। तो ये हमारे पास एक्सप्रेशन है, इसको ऐसे लिख देंगे तो फैक्टराइज हो जाएगा। तो फार्मूले का इस्तेमाल करते हुए यहाँ पे हम इसे फैक्टराइज कर लेंगे। तो यहाँ पे लिख लेंगे ए माइनस बी होल का स्क्वायर, ठीक है। तो देखिए अगेन से ये फैक्टराइज भी हो चुका और मैक्सिमम पावर के साथ, क्योंकि फार्मूला था तो वो भी पहले से ही कन्वर्ट हो गया। अब हमने क्या कर लिया, पहला स्टेप मुकम्मल कर लिया, दोनों को फैक्टराइज कर लिया, पावर के अंदर कन्वर्ट कर लिया। अब हम इनमें देखेंगे कॉमन फैक्टर कौन सा है और लीस्ट पावर के साथ लिख देंगे, ठीक है। तो चलिए स्टेटमेंट लिख देते हैं पहले। तो ये मैंने स्टेटमेंट लिख दी। स्टेटमेंट में क्या लिखा है, common factor with least power. तो कॉमन क्या है, अगर आप ध्यान देंगे तो ए माइनस बी इधर भी है, ए माइनस बी इधर भी है, ठीक है। तो कॉमन हुआ ना, दोनों के अंदर मौजूद है।
दोनों के फैक्टर्स में मौजूद है तो कॉमन फैक्टर हुआ ए माइनस बी, ठीक है। अब लीस्ट, क्योंकि यहाँ पे पावर थ्री है और यहाँ पे पावर जो है टू है, तो लीस्ट पावर के साथ लिखते हैं ना कॉमन फैक्टर HCF मालूम करने के लिए। तो लीस्ट पावर मतलब कम पावर, कम कितनी है टू, तो हम यहाँ पे लिख देंगे। तो अब हमने क्या कर लिया, कॉमन फैक्टर को लीस्ट पावर के साथ लिख लिया। अब इसका HCF मालूम कर लेंगे, तो स्टेटमेंट लिख लेता हूँ। तो ये मैंने स्टेटमेंट लिख ली। आ, तो रिक्वायर्ड HCF क्या हो जाएगा, जो भी कॉमन फैक्टर्स होते हैं लीस्ट पावर के साथ उनको आपस में मल्टीप्लाई करवा देते हैं, ठीक है, तो वो हमारा HCF बन जाता है। तो यहाँ पे है ही एक, ठीक है, तो इसको किससे मल्टीप्लाई कराएं, करवाएंगे, तो इसलिए यहाँ पे सीधा ए माइनस बी होल का स्क्वायर ही लिख देंगे, ठीक है। तो अगले क्वेश्चन में जाएंगे तब आपको ये बात अच्छे से समझ में आएगी कि HCF में क्या करते हैं, मल्टीप्लाई कैसे करवाते हैं। लेकिन अभी तक टू के अंदर थ्री के अंदर एक ही आपके पास फैक्टर आ रहा है, तो इसलिए मल्टीप्लाई वाली बात शायद कुछ बच्चों को समझ में ना आए। तो ये हमारा रिक्वायर्ड HCF हो गया और इसको हम यानी ये आंसर है, लेकिन बुक में आंसर ये लिखा हुआ है, ठीक है। तो A square minus two A B plus B square, तो ये भी आंसर हो सकता है, ठीक है। अब सवाल काफ़ी बच्चे कहेंगे कि सर ये कैसे हो सकता है, तो आपने, आपको ये बात पता होनी चाहिए कि ए माइनस बी होल की पावर टू को हम इस शक्ल में भी लिख सकते हैं और इसको इस शक्ल में भी लिख सकते हैं। तो ये सिर्फ आपका Concept क्लियर करने के लिए आपको हर तरह से समझ में आए बात, इस तरह से इस तरह की चीज़ें और क्वेश्चंस आपके सामने आ रहे हैं। तो आप ये भी लिख देंगे रिक्वायर्ड HCF, तब भी क्वेश्चन ठीक हो जाएगा, लेकिन इसको इस शक्ल में लिख देंगे तब भी ठीक हो जाएगा, दोनों एक ही बात है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा, ठीक है। अगले की तरफ चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, तो इसका HCF मालूम करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे लिखेंगे सोल्यूशन। सोल्यूशन लिखने के बाद आ, सबसे पहले इसका हम फैक्टराइजेशन करके फैक्टर्स मालूम करेंगे, फिर इसका फैक्टराइजेशन करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले एक्सप्रेशन है ए क्यूब और b minus A B cube, ठीक है। तो इस एक्सप्रेशन की जब फैक्टराइजेशन करेंगे या फैक्टर्स मालूम करेंगे तो क्या होगा, तो सबसे पहले फैक्टर्स मालूम करने के लिए, फैक्टराइजेशन करने के लिए कॉमन देखा जाता है दो टर्म्स के अंदर। तो इसमें कॉमन यस बिल्कुल है, ए इसमें भी है, इसमें भी है, ए की पावर वन यानी दोनों में है, बी की पावर वन भी दोनों में है, तो ए बी दोनों के अंदर से कॉमन लिया जा सकता है। तो यहाँ पे आप ए बी लिख दोगे, ठीक है, और अंदर क्या बच जाएगा फिर हमारे पास एक ए बाहर गया तो अंदर ए की पावर टू बच जाएगी और बी तो बाहर गया एक ही था तो यहाँ पे कुछ नहीं बचेगा, और दरमियान में माइनस है तो माइनस लिख दिया, और एक ए था एक बाहर चला गया, ठीक है, तो ए तो लिखेंगे नहीं, बी की पावर थ्री है तो एक बी बाहर गया तो एक यहाँ पे एक कम करके बी स्क्वायर लिख देंगे। तो इस तरह से अब आप देखिए ये एक्सप्रेशन थी और ये दो इसके फैक्टर्स आ गए, या फिर आप तीन फैक्टर्स हैं बेसिकली। तीन फैक्टर कैसे हैं, एक ए, ए और बी आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं ना, तो दो फैक्टर्स हैं ये, ठीक है। तो बेसिकली ये सारे जो हैं वो फैक्टर्स आ चुके हैं इस वक्त, ठीक है। आगे भी ये हो सकता है, कैसे, a square minus b square, ये भी एक फार्मूला होता है जो कि बराबर होता है ए बी वैसे का वैसा लिख देंगे, ठीक है, और उसके बाद ये बराबर होता है ए प्लस बी और ए माइनस बी के, ठीक है। ये फार्मूला याद होगा ना, a square minus b square, उम्मीद है याद होगा, a plus b into a minus b. तो बस वही फार्मूला इधर लगाया है, क्योंकि जो भी एक्सप्रेशन मज़ीद फैक्टराइज हो सकती हो फार्मूले के थ्रू उसको करते हैं, तो इसको और फैक्टराइज किया जा सकता था, तो इसलिए इस शक्ल में मैंने चेंज कर दिया। अब इससे आगे कोई फार्मूला नहीं लग सकता। तो आप देखिए ये एक्सप्रेशन थी, आ, ये a b, a plus b और ए माइनस बी जो हैं इसके फैक्टर्स हैं, एक जैसा इनमें कुछ भी नहीं है कि हम उसे पावर के अंदर लिखें, सब फैक्टर्स एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं, तो इसको ऐसे का ऐसा लिख देंगे। अब इससे आगे हम चलेंगे दूसरी एक्सप्रेशन की तरफ, वो कौन सी है हमारे पास, आ, वो है a to the power five और साथ में बी स्क्वायर, ठीक है, minus a square b to the power five, ठीक है। तो इसमें क्या कॉमन है, ए स्क्वायर इसमें भी है, इसमें भी है, बी की पावर टू इसमें भी हो सकती है और इसमें भी हो सकती है। तो यहाँ पे कॉमन आ जाएगा ए स्क्वायर और बी स्क्वायर, ठीक है। तो अंदर क्या बच जाएगा हमारे पास, ए की पावर फाइव थी, दो तो बाहर चले गए तो अंदर तीन बच जाएंगे, तो यहाँ पे आ जाएगा ए क्यूब और दरमियान में आगे बी स्क्वायर है तो बी स्क्वायर तो बाहर चला गया ना, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस ए स्क्वायर भी बाहर आ गया, ठीक है, तो अंदर बच जाएगा फाइव में से बी स्क्वायर बाहर गया तो बी क्यूब बच, बन जाएगा। अब ये भी एक फार्मूला होता है। अब ये कौन सा फार्मूला होता है, पिछले एक्सरसाइजेज में आप पढ़ चुके हो, मैं यहाँ लिख देता हूँ एक बार, फिर मिटा दूंगा। A cube minus b cube बराबर होता है किसके, माइनस बी और ये ब्रैकेट क्लोज और आगे a square plus a b plus b square, ठीक है। तो हमारे पास ये एक एक्सप्रेशन हो तो फार्मूले के अकॉर्डिंग उसको ऐसे लिख सकते हैं। तो अब आप देखिए हमारे पास जो है क्वेश्चन में यही शक्ल मौजूद है, तो इसको बस इस शक्ल में लिख देंगे तो हमारे पास मज़ीद फैक्टर्स बन जाएंगे, ठीक है। तो कब तक बनाने होते हैं, जब तक आप उसको फैक्टराइज आ, कर सकते हो, आपको करना पड़ता है। तो इसको फार्मूले के अकॉर्डिंगली आगे भी हम बढ़ा सकते हैं, फैक्टर्स बना सकते हैं। तो आप ए स्क्वायर बी स्क्वायर को वैसे के वैसा लिखा रहने दो क्योंकि मैक्सिमम पावर के साथ हैं, और इधर आ जाएगा हमारे पास फार्मूले के according a plus sorry a minus b, ठीक है, इन टू, अभी मैंने लिखा था ना फार्मूला, वही लिख रहा हूँ, a square plus a b plus b स्क्वायर और ये ब्रैकेट क्लोज, ठीक है। तो ये हमारे पास हो गया। अब आप इसको मज़ीद फैक्टराइज नहीं कर सकते, ठीक है, और कुछ रिपीट भी नहीं हो रहा, आ, a square b square a minus b सब एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। तो हमने बेसिकली पहला स्टेप कर लिया। अब हम देखेंगे इन दोनों में कॉमन कौन से हैं, ठीक है। तो एक पहले स्टेटमेंट लिख लेता हूँ मैं। तो ये मैंने स्टेटमेंट लिख ली जिसमें क्या लिखा, common factor with least power, ठीक है। तो कॉमन फैक्टर कौन से हैं, ए इसमें भी है और ए स्क्वायर इसमें भी है, ठीक है। तो ऊपर वाले में ए कितना है, ऊपर वाले में एक ए मौजूद है, नीचे वाले में ए स्क्वायर मौजूद है। ए स्क्वायर का मतलब क्या कि नीचे दो ए मौजूद हैं, ठीक है। तो अब आप अगर इसको देखेंगे तो इनका HCF क्या होगा, आ, जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है common factor with least power, तो लीस्ट पावर वाला फैक्टर लिखेंगे। तो लीस्ट पावर इन दोनों में क्या है, वो वन है, ठीक है। तो इन दोनों के अंदर से, इसके अंदर से और इसके अंदर से आप किसको सिलेक्ट करेंगे, आप इसको सिलेक्ट करेंगे, ठीक है, ए की पावर वन को। तो यहाँ पे आप लिख लेंगे, आ, एक तो हमारे पास एक वन तो कभी लिखते नहीं है ना, तो खाली ए लिख दो। तो एक कॉमन फैक्टर लीस्ट पावर के साथ ये हो गया। उसके बाद अगला कॉमन फैक्टर कौन सा है, यहाँ पे बी की पावर वन है और यहाँ पे बी की पावर टू है, ठीक है। तो ये बी दोनों में मौजूद है। अब दोनों में मौजूद है तो मैं ये लाइंस मिटा देता हूँ, आपको शायद ये समझने में मुश्किल हो रही हो। आ, यस, अब आप देख सकते हैं इजीली। तो बी दोनों में मौजूद है, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी। तो आ, जैसे कि कहा है कि common factor with least power, तो लीस्ट पावर कौन सी है, बी स्क्वायर और बी के अंदर बी, ठीक है। तो आप यहाँ पे बी लिख देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा एक बी, ये एक और फैक्टर हो गया। तमाम फैक्टर्स को कॉमास की मदद से अलग करेंगे क्योंकि यहाँ पे सिर्फ हम उन फैक्टर्स को फाइंड आउट कर रहे हैं कि वो कौन-कौन से फैक्टर हैं जो सब में हैं और लीस्ट पावर के साथ है। उसके बाद अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो आपको नज़र आएगा ए प्लस बी, ठीक है। क्या दूसरे में ए प्लस बी है, इसमें ए प्लस बी नहीं है, तो इट्स मीन के इसको छोड़ देंगे क्योंकि हमने कॉमन देखना है। उसके बाद ए माइनस बी इसमें भी मौजूद है और ए माइनस बी फैक्टर इसमें भी मौजूद है, तो ए माइनस बी दोनों में मौजूद है, दोनों में पावर जो है वो वन वन है। तो क्योंकि सेम पावर है तो इट्स मीन लीस्ट का तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता, तो इसलिए ये वन के साथ ही लिखी जाएगी। तो तीसरा हमारे पास फैक्टर आ गया ए माइनस बी। तो ये तीन फैक्टर्स हमारे पास आ गए। अब हमने HCF मालूम करना है तो इन तीनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो HCF मालूम हो जाएगा। तो ये मैंने स्टेटमेंट लिख ली रिक्वायर्ड HCF। अब वो कैसे HCF मालूम होगा, इन तीनों को आपस में मल्टीप्लाई कर दो, तो मल्टीप्लाई शक्ल में लिखें तो ए आ जाएगा, उसके बाद बी आ जाएगा, ए बी ऐसे लिखो तो इट्स मीन मल्टीप्लाई हो रहे हैं, उसके बाद ब्रैकेट डालने के बाद ए माइनस बी आ जाएगा। तो देखिए ये तीनों जो हैं आपस में क्या हो रहे हैं, मल्टीप्लाई हो रहे हैं। तो यही हमारे पास क्या हो जाएगा, रिक्वायर्ड HCF हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। तो क्वेश्चन नंबर फाइव आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, तो इसकी फैक्टराइजेशन करें तो सबसे पहले लिखा जाएगा सोल्यूशन, उसके बाद सबसे पहले हमारे पास है x square minus forty nine, तो इसकी फैक्टराइजेशन करें तो देखिए x square minus forty nine है, ठीक है? तो इसको मैं ऐसे भी तो लिख सकता हूँ एक्स होल का स्केयर माइनस सेवन होल का स्केयर। क्यों? क्योंकि अब देखिए फार्मूला होता है a square minus b square, जो कि अभी बताया था वो बराबर होता है a plus b into a minus b. तो हमने इसको इस शक्ल में चेंज किया और इस तरह से लिख देंगे फार्मूले का इस्तेमाल करके तो फैक्टराइजेशन हो जाएगी, ठीक है? तो मैंने आपको समझा दिया कि मैं क्या करने जा रहा हूँ। तो अब आप इसको इस शक्ल में लिखने के बाद यहाँ पे लिख सकते हो x plus seven into x minus seven, ठीक है? तो ये एक्सप्रेशन थी, ये इसके फैक्टर्स आ गए, फर्दर ये सॉल्व नहीं हो सकता, दोनों डिफरेंट हैं तो इसलिए पावर भी नहीं कन्वर्ट कर सकते इसको। अब उसके बाद दूसरी एक्सप्रेशन क्या है हमारे पास, वो है x square minus four x minus twenty one. अब इसकी फैक्टराइजेशन कैसे होगी, फोर पॉइंट वन और टू अब आपके काम आ रही होगी। तो देखिए इसमें कॉमन कुछ नहीं है, सबसे पहले कॉमन देखते हैं, उसके बाद ये और ये टर्म जो है परफेक्ट स्क्वायर भी नहीं है, तो इट्स मीन के अब एक ही तरीका है जिससे आसानी से सॉल्व होगा। इस कांस्टेंट को माइनस ट्वेंटी वन को फर्स्ट के कॉफिशेंट के साथ आप मल्टीप्लाई कर दो तो क्या आ जाएगा माइनस ट्वेंटी वन। अब हमें दो नंबर चाहिए जिनको मल्टीप्लाई करें तो माइनस ट्वेंटी वन आ जाए और जिनको ऐड करें तो हमारे पास मिडल जो नंबर है वो आ जाए, जो कि क्या है माइनस फोर। तो ऐसे कौन से नंबर हैं, टू पे ट्वेंटी वन नहीं जाता, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन होता है, तो यहाँ पे भी थ्री लिख दो, कलर चेंज करके लिखता हूँ ताकि आपको सही तरह समझा सकूँ। थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन। अब आ, मैं प्लस माइनस कैसे लगाऊँ, देखिए मुझे माइनस फोर चाहिए तो इट्स मीन बड़े बड़े नंबर के साथ में माइनस लगा दूंगा, तो यहाँ लगाया तो यहाँ भी लगाना पड़ेगा, ठीक है। अब आप देखिए माइनस सेवन में से प्लस थ्री गए तो माइनस फोर आ जाएगा और सेवन थ्री द twenty one plus minus minus तो ये, तो इट्स मीन के माइनस सेवन और प्लस थ्री हमारे पास पेयर हमें चाहिए। तो इसको मैं अब कैसे लिख दूंगा, मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ x square plus sorry minus का सेवन एक्स रखना है तो माइनस सेवन एक्स प्लस उसके बाद थ्री एक्स, ठीक है, उसके बाद क्या आ जाएगा माइनस ट्वेंटी वन, ठीक है। पिछले क्वेश्चंस में ऐसे नीचे करते थे हम, अभी थोड़ा आगे कर रहे हैं क्योंकि अंदाज़ अलग है, क्योंकि हमें कॉमन फैक्टर ढूंढने होते हैं। तो एक ही बात है, इसको मैंने इस तरह से लिख लिया, मिड टर्म ब्रेक वाला रूल जो आपको याद आया होगा उसके अकॉर्डिंग। अब इसको हम यहाँ से मिटा देते हैं। मिटाने के बाद अब हम इसके फैक्टर्स बना सकते हैं। फर्स्ट टू में क्या कॉमन है, एक्स, तो यहाँ पे आ जाएगा एक्स माइनस सेवन। इन दोनों में क्या कॉमन है, इन दोनों में प्लस है बाहर तो साइन चेंज नहीं होगा, थ्री कॉमन है तो यहाँ पे आ जाएगा एक्स माइनस थ्री, सेवन से ट्वेंटी वन होता है तो सेवन।
अब अब देखिए इन दोनों में क्या कॉमन है, एक्स माइनस सेवन, तो एक फैक्टर हो जाएगा एक्स माइनस सेवन और एक हो जाएगा एक्स प्लस थ्री, ठीक है। तो अब देखिए एक्सप्रेशन थी, ये इसके फैक्टर्स बन चुके हैं। अब हमें क्या करना है, हमें कॉमन देखना है और लीस्ट पावर के साथ लिखना है, ठीक है। एक जैसे होते तो हम इसको पावर के साथ लिखते, लेकिन ये दोनों अलग अलग हैं। तो चलिए स्टेटमेंट लिखते हैं और फिर लिखता हूँ मैं ढूंढ कर। तो ये मैंने स्टेटमेंट लिख दी, common factors with least power. तो कॉमन फैक्टर कौन से हैं, एक्स माइनस सेवन इसमें भी है, एक्स माइनस सेवन इसमें भी है, बाकी एक्स प्लस थ्री इसमें है लेकिन इसमें नहीं है। तो कॉमन फैक्टर एक ही है एक्स माइनस सेवन। और लीस्ट पावर यहाँ पे क्या होगी, यहाँ पे भी वन पावर है, यहाँ पे भी वन पावर है। जब एक जैसी पावर होती है तो कोई कम ज़्यादा वाली बात नहीं होती, वो एक बार लिख दी जाती है। तो यहाँ पे हमारे पास क्या आ जाएगा, हमारे पास आ जाएगा एक्स माइनस सेवन। ये हमारे पास ब्रैकेट डालो या ना डालो इससे मसला नहीं, क्योंकि एक ही तो है, ठीक है। तो एक्स माइनस सेवन जो है हमारे पास कॉमन फैक्टर है लीस्ट पावर, ठीक है। तो ब्रैकेट अगर डाल दें तो चलो डाल देते हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास कॉमन फैक्टर आ गया। उसके बाद रिक्वायर्ड HCF मालूम करना है तो लिख लेता हूँ। तो ये मैंने लिख लिया रिक्वायर्ड HCF। तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कौन सा है, तो यहाँ से हमें देखना होता है कॉमन फैक्टर कौन सा, एक ही है, तो इसमें से हम क्या किसको मल्टीप्लाई करवाएंगे, जब एक ही है तो एक्स माइनस सेवन आप यहाँ पे लिख देंगे और यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये सवाल भी समझ में आया होगा। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है। तो आ, इसको फैक्टराइज सबसे पहले करेंगे, तो उसके लिए सबसे पहले तो इधर लिखेंगे सोल्यूशन। उसके बाद फर्स्ट एक्सप्रेशन जो है वो हमारे पास है twelve x square plus x minus one. तो हमें क्या करना होगा, इसकी फैक्टराइजेशन करनी होगी। तो कॉमन कुछ आता नहीं है, फार्मूला कुछ लगता नहीं है यहाँ पर, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, सिंपल वही इस लास्ट कांस्टेंट को फर्स्ट कोफिशिएंट से मल्टीप्लाई करवा देंगे। तो मल्टीप्लाई करवाएं तो ट्वेल्व को वन के साथ तो माइनस ट्वेल्व हो जाएगा। अब हमें दो नंबर चाहिए जिनको मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास माइनस ट्वेल्व आ जाए और जिनको ऐड हम करें तो हमारे पास क्या आ जाए, पॉजिटिव वन। यहाँ पे कुछ नहीं है तो it's mean plus के साथ वन है। तो ऐसे दो नंबर कौन से होंगे, तो आ, वन वन के टेबल पे ट्वेल्व जाता है, लेकिन वन और ट्वेल्व के कॉम्बिनेशन से वन तो कभी भी नहीं आएगा। टू के टेबल पे ट्वेल्व जाता है, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, बट टू और सिक्स को ऐड करने से वन नहीं आएगा। थ्री के टेबल पे भी ट्वेल्व जाता है, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, तो अब ये इस्तेमाल हो सकता है क्योंकि फोर में से थ्री गया तो वन आ जाएगा, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे फोर लिख देते हैं, यहाँ पे थ्री लिख देते हैं, यहाँ पे फोर, यहाँ पे थ्री। अब प्लस माइनस कैसे सेट करें, हमें पॉजिटिव वन चाहिए तो बड़ा नंबर पॉजिटिव रख लेंगे, तो फिर छोटा नंबर माइनस का रख देते हैं, ऊपर भी माइनस का। तो अब देखिए पॉजिटिव फोर में से माइनस थ्री गए तो प्लस वन, और four three the twelve plus minus minus, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ पेयर समझ में आ गया होगा। तो इसके अकॉर्डिंगली इसकी फैक्टराइजेशन कर लेंगे या फैक्टर बना देंगे, तो ट्वेल्व एक्स स्क्वायर हो जाएगा। उसके बाद क्या आ जाएगा, प्लस फोर एक्स उसके बाद जो है माइनस का थ्री है तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस थ्री एक्स और लास्ट में माइनस वन बचा हुआ है तो ये वाला माइनस वन आ गया, ठीक है। तो रफ अमल को मिटा देते हैं तो ये गया यहाँ से मिट। अब आ, दो दो की पेयरिंग करेंगे और कॉमन देख लेंगे। तो इन दोनों में क्या कॉमन है, फोर एक्स कॉमन है तो यहाँ पे फोर एक्स निकाल लेते हैं, फोर थ्री द ट्वेल्व तो थ्री आ जाएगा, एक एक्स बाहर तो एक अंदर बच जाएगा, प्लस पूरा फोर एक्स बाहर गया तो पीछे कुछ नहीं है तो वन लिखते हैं हम तो, ठीक है। उसके बाद minus three x minus one में से कुछ कॉमन नहीं है तो जहाँ कुछ कॉमन नहीं होता वहाँ वन ले कॉमन होता है, ठीक है। तो अंदर जो है बाहर माइनस है ब्रैकेट के तो अंदर वाले साइन जो है बदल जाएंगे, तो थ्री एक्स प्लस वन आ जाएगा, ठीक है। ये और ये एक जैसे हैं तो इट्स मीन के क्वेश्चन हमारा ठीक जा रहा है। अब दो फैक्टर्स आए हमारे पास, कौन कौन से, फोर एक्स माइनस वन एक ये और थ्री एक्स प्लस वन एक ये, ठीक है। इसको थोड़ा सही तरह नहीं लिखा गया, four x four x minus one एक ये वाला और थ्री एक्स प्लस वन एक ये वाला, ठीक है। अब इसमें दोनों डिफरेंट हैं तो पावर जो है वो आ, पावर की फॉर्म में तो नहीं लिख, लिखेंगे ना, जब एक जैसे होते तब पावर की फॉर्म में लिखते हैं हम। तो ये लास्ट हमारे फैक्टर्स आ गए फर्स्ट एक्सप्रेशन के। दूसरे एक्सप्रेशन लिख लेते हैं, इसी तरह फैक्टर्स मालूम होंगे। Fifteen x square plus eight x minus plus one, ठीक है। तो अब इसकी फैक्टराइजेशन भी वैसे ही होगी हमारे पास। आ, वन को जो है फिफ्टीन से मल्टीप्लाई कर देंगे क्योंकि फार्मूला तो कोई नहीं लग रहा, तो फिफ्टीन दो नंबर हमें चाहिए जिनको मल्टीप्लाई करने से फिफ्टीन और जिनको ऐड करने से एट आ जाए, ठीक है। तो अब वो दो नंबर कौन से हैं, तो अगर देखें तो फिफ्टीन थ्री पे जाता है, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन होता है, तो थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन मल्टीप्लाई थ्री फाइव में ऐड करेंगे तो एट भी आ जाएगा। तो ये तो आसान सा है, दोनों प्लस के नंबर ही रहेंगे। तो चलिए इसको यूज़ करते हैं। तो पहला टर्म है फिफ्टीन एक्स स्क्वायर वैसे का वैसा, उसके बाद लिख देते हैं three x plus five x. उम्मीद करता हूँ फोर पॉइंट वन और टू को करने के बाद आप इस बात को ईजिली समझ रहे होंगे। अब इस रफ अमल को मिटा देते हैं। मिटाने के बाद अब इसमें हम कॉमन देख लेंगे। तो फर्स्ट टू में क्या कॉमन है, थ्री एक्स और यहाँ पे थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन होता है तो फाइव एक्स आ गया प्लस थ्री एक्स बाहर कॉमन ले लिया तो अंदर कुछ नहीं बचा तो वन बच जाएगा, ठीक है। इसी तरह इधर कुछ कॉमन नहीं है तो वन कॉमन ले लेंगे और अंदर जो है क्योंकि बाहर प्लस का साइन है तो साइन चेंज नहीं होंगे, वैसे का वैसा लिख देंगे। तो ये दोनों एक जैसे हैं, इट्स मीन हमारा क्वेश्चन सही जा रहा है। अब इन दोनों में क्या कॉमन है, फाइव एक्स प्लस वन, ठीक है, और पीछे क्या बच जाएगा, थ्री एक्स प्लस वन। चाहे इसको पहले लिख लो चाहे इसको पहले लिख लो, उससे मसला नहीं होता, ठीक है। तो हम लोगों ने इसके भी फैक्टर्स बना दिए, दोनों मुख्तलिफ हैं तो इसलिए पावर वाला चक्कर यहाँ पर नहीं होगा। अब हमें क्या करना होता है, कॉमन फैक्टर देखने होते हैं। तो फोर एक्स माइनस वन इधर है, फोर एक्स माइनस वन इधर नहीं है, ठीक है, तो इट्स मीन कि ये तो कॉमन नहीं है। थ्री एक्स प्लस वन इधर है, थ्री एक्स प्लस वन इधर है, ठीक है, तो ये कॉमन फैक्टर है। तो अगले स्टेप में हम कॉमन फैक्टर लिखते हैं लीस्ट पावर के साथ। तो यहाँ पे भी पावर वन है, यहाँ पे भी पावर वन है, तो इट्स मीन ज़्यादा ही नहीं है, तो लीस्ट का Concept ख़त्म। अब हम कॉमन फैक्टर जो है वो लिख लेंगे। तो चलिए इसको थोड़ा सा ऊपर करते हैं और यहाँ पे स्टेटमेंट लिख लेते हैं। तो ये मैंने स्टेटमेंट लिख ली। स्टेटमेंट लिखने के बाद जो कॉमन फैक्टर है वो हमारे पास है थ्री एक्स प्लस वन, क्योंकि एक ही फैक्टर है तो इसलिए कॉमा डाल के कुछ और नहीं लिखेंगे हम, बस इसे ही लिखा रहने देंगे। अब हम क्या करेंगे, हमने HCF मालूम करना था तो फिर स्टेटमेंट लिख लेते हैं। तो ये मैंने स्टेटमेंट लिख ली रिक्वायर्ड HCF। तो रिक्वायर्ड HCF में जो भी यहाँ पे कॉमन फैक्टर्स होते हैं उन सबको मल्टीप्लाई किया जाता है, लेकिन यहाँ पर एक ही फैक्टर है तो इसको ही वैसे का वैसा लिख देंगे। तो थ्री एक्स प्लस वन जो है वो आपका यहाँ पर आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से ये क्वेश्चन आप लोगों का ख़त्म हो गया। उम्मीद करता हूँ ये समझ में आ गया होगा। तो क्वेश्चन नंबर सेवन आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है। तो इधर ये दो पॉलिनोमियल है, इनकी फैक्टराइजेशन करके HCF मालूम करना है। तो सबसे पहले हम सोल्यूशन लिखेंगे। सोल्यूशन लिखने के बाद फर्स्ट हमारे पास एक्सप्रेशन क्या है, c square x square minus d square, ठीक है, ये हमारे पास एक्सप्रेशन है। तो आ, इसकी फैक्टराइजेशन कैसे करेंगे, तो अगर आप ध्यान से देखें तो इसको मैं ऐसे भी तो लिख सकता हूँ, सी स्क्वायर एक्स स्क्वायर को एक साथ होल की पावर, क्योंकि जब इसको ओपन करेंगे तो हमारे पास यही आ जाएगा, ठीक है। जे ये बिल्कुल ऐसे ही बात है जैसे एक एक के होल की पावर को हम ऐसे लिख सकते हैं, तो ठीक सी एक्स को ऐसे अगर हो तो वो जब ओपन होगा तो क्या हो जाएगा, सी स्क्वायर एक्स स्क्वायर ही हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ इसको ऐसे लिखेंगे और माइनस डी स्क्वायर को हम ऐसे लिख सकते हैं। तो अब देखिए ये फार्मूला बन गया a square minus b square का, जो कि इक्वल होता है a plus b into a minus b के, ठीक है। तो यही फार्मूला हम यहाँ इस्तेमाल करेंगे। तो इसको मिटा देते हैं। इसको मिटाने के बाद इधर क्या आ जाएगा, आ, या अभी नहीं मिटाते, काफ़ी बच्चों को शायद इससे आसानी होती हो। तो यहाँ पे एक बार है ए प्लस बी, तो हमारे पास ए हमारे पास ये है, बी हमारे पास ये है, तो ये आ जाएगा सी एक्स प्लस डी। तो ये एक बार प्लस करके लिख लिया, एक बार माइनस करके लिख लेते हैं सी एक्स माइनस डी, ठीक है। तो फार्मूला पूरा हुआ। अब रफ़ अमल को मिटा देते हैं। तो इससे ज़्यादा ये फैक्टर्स इसके बन नहीं सकते, दूसरे की तरफ चलना पड़ेगा। तो दूसरी हमारे पास है a c x square minus b c x plus a d x minus b d, ठीक है। तो ये एक्सप्रेशन है हमारे पास। तो इसमें क्या करेंगे, इधर चार हमारे पास टर्म मौजूद हैं। तो जब भी फोर टर्म्स होती हैं तो छोटी क्लासेस में आपने पढ़ा था, कॉमन तो देखते ही देखते हैं, लेकिन कॉमन इन चारों में कुछ नहीं है। जब कॉमन नहीं होता तो उसके बाद जब चार टर्म होती हैं तो पेयर बना के भी हम कॉमन देख सकते हैं, इससे भी फैक्टराइजेशन हो जाती है। तो वही चीज़ करेंगे, फर्स्ट टू में कॉमन देखते हैं तो यस कॉमन है हमारे पास, सेकंड में भी कॉमन है हमारे पास, तो इसी मेथड से आगे बढ़ते हैं। तो फर्स्ट टू में क्या कॉमन है हमारे पास, फर्स्ट टू में है इधर देखें तो सी इधर भी है, सी इधर भी है, ठीक है, और एक्स इधर भी है, एक्स इधर भी है, तो सी एक्स जो है वो कॉमन आ जाता है। तो यहाँ पे मैं लिख लूँगा सी एक्स और अंदर क्या बच जाएगा मेरे पास, आ, इधर से ए और एक्स बच जाएगा, ठीक है। तो ए एक्स लिखा, उसके बाद माइनस इधर से सी एक्स बाहर गया तो पीछे बी बच जाएगा, तो यहाँ पे बी आ जाएगा। इन दोनों में क्या कॉमन है, डी कॉमन है, इसके अलावा कुछ कॉमन नहीं है, ठीक है। तो प्लस है तो प्लस डी लिखा, अंदर क्या बच जाएगा, ए एक्स इधर बच जाएगा और ओनली बी इधर बच जाएगा, तो यहाँ पे ए एक्स माइनस बी आ जाएगा, ठीक है। तो उसके बाद हम क्या देखते हैं कि ये दोनों एक जैसे हैं, तो इट्स मीन हमारा क्वेश्चन सही जा रहा है। तो अब हम इन दोनों में कॉमन देखें तो या इसके फैक्टर्स बनेंगे कौन कौन से, ए एक्स माइनस बी एक ये फैक्टर हो जाएगा और सी एक्स प्लस डी एक ये फैक्टर हो जाएगा। तो फैक्टर्स हमने दोनों के बना लिए, इसमें रिपीट कोई नहीं हो रहा। तो अब हम कॉमन फैक्टर देखेंगे और दैट्स ऑल, ठीक है। HCF मालूम कर लेंगे। तो कॉमन फैक्टर कौन सा है, आ, देखिए सी एक्स प्लस डी इसमें भी है, सी एक्स प्लस डी इसमें भी है, बाकी कोई भी कॉमन नहीं है, ठीक है। तो ये अकेला ही कॉमन है। तो चलिए स्टेटमेंट लिखते हैं। तो ये दोनों स्टेटमेंट्स मैंने साथ ही लिख ली। सबसे पहले एक common factors with least power मालूम करते हैं। तो कॉमन फैक्टर में जो सॉरी प्लस वाला है, तो इसमें जो लीस्ट पावर है वो हो नहीं सकती क्योंकि दोनों की मैक्सिमम पावर वन है, एक जैसी है। तो जब एक जैसी है तो इसलिए कॉमन फैक्टर में सी एक्स प्लस डी ये अकेला आ जाएगा, ठीक है। अब रिक्वायर्ड HCF में क्या करते हैं, जो भी अन, जो भी कॉमन फैक्टर लीस्ट पावर के साथ होते हैं उनको मल्टीप्लाई करवा देते हैं। तो यहाँ पे है ही एक, तो मल्टीप्लाई वन से ही होगा, वन से होने के बाद यही आ जाएगा। तो सी एक्स प्लस डी हमारे पास जो है रिक्वायर्ड HCF आ जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन जो है वो भी आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो क्वेश्चन नंबर एट आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है। तो इसको कैसे फैक्टराइज करेंगे, सबसे पहले तो लिखेंगे सोल्यूशन। सोल्यूशन लिखने के बाद पहले इस एक्सप्रेशन को फैक्टर्स बना लेते हैं। तो हमारे पास जो है वो कौन सी है, M square minus N square, ठीक है। तो इसके फैक्टर्स बनाए तो इसको मैं ऐसे भी तो लिख सकता हूँ, एम होल का स्क्वायर माइनस एन होल का स्क्वायर, ठीक है। तो इसको ऐसे लिख सकते हैं, क्यों? क्योंकि फार्मूला बन जाता है ना आगे, जैसे कि फार्मूला क्या बन जाएगा, एम प्लस एन, ठीक है, और एम माइनस एन, ठीक है। कौन सा फार्मूला लगा, A square minus B square, यही फार्मूला इस क्वेश्चन में ज़्यादातर लगेगा। ए प्लस बी और ए माइनस बी इसके इक्वल होता है, ठीक है। तो फर्स्ट और लास्ट आई होप समझ में आप लोगों के आ रहा होगा। तो इससे ज़्यादा इसके फैक्टर्स नहीं बनाए जा सकते। इसके बाद आगे अगर चलें तो सेकंड हमारे पास एक्सप्रेशन है वो क्या है, एम की पावर फोर माइनस एन की पावर फोर, ठीक है। तो एम की पावर फोर और एन की पावर फोर इसको भी फार्मूले के शेप में कन्वर्ट किया जा सकता है। कैसे, अगर मैं एम स्क्वायर की पावर टू रख दूँ तो एम की पावर फोर बन जाएगा, माइनस एन स्क्वायर की पावर टू रख दूँ तो एन की पावर फोर बन जाएगा। तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ क्योंकि यहाँ पे अब फार्मूला अप्लाई हो सकता है, ठीक है। वही फार्मूला A square minus B square बराबर होता है ए प्लस बी और इंटू ए माइनस बी के। तो अब यहाँ पे कैसे अप्लाई होगा, यहाँ पे ऐसे हो जाएगा कि m square plus n square एक बार प्लस करके लिख देंगे और m square minus n square एक बार माइनस करके लिख देंगे। तो अब ये दो फैक्टर्स हो गए। तो क्या इनको फर्दर फैक्टर्स फैक्टराइज किया जा सकता है? इस हिस्से को किया जा सकता है। कैसे? देखिए m square minus n square है तो इट्स मीन के इसका मतलब क्या हुआ, एम होल का स्क्वायर माइनस एन होल का स्क्वायर, ठीक है। तो दोबारा से ये बन जाएगा एम प्लस एन और एन एम माइनस एन, ठीक है। तो इसमें फार्मूला लग सकता है, इसमें क्यों नहीं लगेगा? क्योंकि अगर आप ध्यान देंगे फार्मूले फार्मूला तब लगता है जब दोनों टर्म के दरमियान माइनस हो। इधर क्योंकि प्लस है दोनों के दरमियान इसलिए फार्मूला नहीं लग रहा, माइनस का लगेगा, ठीक है। तो इसको अगेन से मिटा देते हैं। मिटाने के बाद अब हम आगे अगर चलें तो ये तो वैसे का वैसा रहेगा m square plus n square, और इधर जो है फर्दर बन जाएगा m plus n into m minus n, ठीक है, फार्मूले का इस्तेमाल करते हुए। अब ये फर्दर फैक्टर्स इसके नहीं बन सकते और कोई भी एक जैसा नहीं है कि हम पावर की सूरत में उसे इकट्ठा करके लिख लें, तो इट्स मीन के ये यहाँ तक फैक्टर्स इसके बन सकते थे। अब लास्ट टर्म रह गई हमारे पास जो कि क्या है, m की m to the power six minus n to the power six. अब इसके फैक्टर्स कैसे बनेंगे, यही पैटर्न के थ्रू अभी हम चल सकते हैं, ठीक है। तो जैसे एम क्यूब है, ठीक है, एम क्यूब को अगर मैं कर दूं स्क्वायर तो थ्री पावर की पावर हमेशा क्या होती है, मल्टीप्लाई होती है, तो थ्री टू द क्या हो जाएगा सिक्स, तो m to the power six को मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ। तो ठीक इसी तरह दरमियान में माइनस आ जाएगा और यहाँ पे एन लिखने के बाद एन क्यूब कर लिया, एन क्यूब के पावर टू रख दी, तो इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ। तो अब देखिए यहाँ पे फिर फार्मूला लग जाएगा, कौन सा, जैसे कि ये वाला, क्योंकि दो कंप्लीटिंग मुकम्मल स्क्वायर के दरमियान माइनस का साइन है। तो चलिए एक बार प्लस माइनस दोबारा कर लेंगे इसको। तो आ, दोबारा तो नहीं, अभी तो ये तो फर्स्ट टाइम ही हो रही है, तो यहाँ पे इसको थोड़ा ऊपर ही कर लेते हैं, बाद में भी करना ही पड़ेगा। तो यहाँ पे अब आप देखिए मैं लिख सकता हूँ m cube plus n cube, ठीक है, और m cube minus n cube, तो ये दो फैक्टर्स बन जाएंगे। अब आगे आपको थोड़ा ध्यान देखना देना होगा कि m cube plus n cube ये भी फार्मूला होता है, m cube minus n cube ये भी फार्मूला होता है। कौन सा, देखिए मैं आपको याद दिलाता हूँ, a cube plus b cube किसके इक्वल होता है, ये बराबर होता है ए प्लस बी और यहाँ पे आ जाएगा a square minus a b plus b square. इसी तरह a cube minus b cube किसके इक्वल होता है, ए माइनस बी, याद हो चुके होंगे, a square plus a b plus b square, ठीक है। इनको याद करने का तरीका भी मैंने पिछली एक्सरसाइजेज में आपको बताया था। तो इसके अकॉर्डिंगली इसको फर्दर हम आगे चलाएंगे। तो अब यहाँ पे फार्मूला लग जाएगा क्या कि स्क्वायर ब्रैकेट डाल लो, ठीक है, क्योंकि इसका अलग लिखेंगे इसका अलग लिखेंगे तो स्क्वायर ब्रैकेट हमें मदद देगी। तो m m cube plus n cube किसके इक्वल हो जाएगा, तो आप यहाँ पे देख सकते हो, इस फार्मूले को फॉलो कर रहा हूँ मैं। सबसे पहले क्या हो जाएगा, m plus N, ठीक है, और उसके बाद क्या हो जाएगा, एम स्क्वायर, उसके बाद अब प्लस का फार्मूला इस्तेमाल कर रहे हैं तो यहाँ पे माइनस आ जाएगा, फर्स्ट और लास्ट क्या है, एम एन, उसके बाद आ जाएगा एन स्क्वायर, ठीक है, और ये स्मॉल ब्रैकेट क्लोज, ये स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज। इसके बाद अब हम इस हिस्से को भी ऐसे फार्मूले के अकॉर्डिंग लिख लेंगे, तो अगेन से स्क्वायर ब्रैकेट, तो m minus N, ठीक है, यानी ये वाला फार्मूला अप्लाई कर रहा हूँ। तो देखिए a माइनस बी है तो हमारे पास a और b m n है यहाँ पे, तो m minus N हो गया, और इसके बाद आगे अगर चलेंगे तो क्या हो जाएगा, एम स्क्वायर, उसके बाद क्या आ जाएगा, आ, अब यहाँ पे माइनस है तो इधर प्लस आएगा, ये चीज़ भी मैंने आपको बताई थी, ऑपोजिट होता है, तो प्लस एम एन और आगे प्लस एन स्क्वायर आ जाएगा, ये स्मॉल ब्रैकेट क्लोज, ये स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज। तो अब अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इसको ओपन किया फार्मूले के अकॉर्डिंग ये आया, इसको ओपन किया तो ये आया, ठीक है। तो अब ये फार्मूलाज भी मिटा देते हैं क्योंकि स्क्रीन जितनी साफ़ रहेगी आपको आसानी उतनी ज़्यादा होगी समझने में। तो अब जो है आ, ये स्क्वायर ब्रैकेट ख़त्म करके इनको सिंपल फॉर्म में लिख देते हैं। तो सिंपल फॉर्म में लिखूँ तो आ, सारे मल्टीप्लाई हो रहे हैं ना एक दूसरे के साथ, तो m plus N आ गया, m square minus m n plus n square, arrange करके भी लिख सकते हो आप, ऐसे भी लिख सकते हो। अभी तो हम फैक्टर्स ही बना रहे हैं तो अरेंजमेंट से फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो ऐसे लिख लिया। अब ऐसे लिखने के बाद अब मुझे, मैंने तीनों के जो है फैक्टर्स बना लिए, इसके ये, इसके ये, इसके ये चारों, ठीक है। तो अब मुझे क्या देखना होगा, कॉमन देखना होगा, और फिर कॉमन जो होगा उसकी लीस्ट पावर इस्तेमाल करनी होगी। तो कॉमन क्या है, m plus N इसमें है, एम प्लस एन इसमें भी है, और m plus N इसमें भी है। इसके बाद m minus N इसमें है, किसी और में है, यस इसमें भी है, और इधर देखें तो इधर इसमें भी यहाँ पर मौजूद है। तो m plus N, ठीक है, m plus N ये भी सब में मौजूद है और m minus N ये भी सब में मौजूद है। तो ये दो कॉमन फैक्टर हैं, लेकिन एक एक बार ही हैं, तो it's mean के लोएस्ट पावर करने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। I hope ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी आपको। आगे बढ़ें तो अब मैं स्टेटमेंट लिखूंगा। तो ये मैंने स्टेटमेंट लिख दी, common factors with least power. तो हाईलाइट करना ज़रूरी है वैसे कॉमन फैक्टर्स को। आ, इधर से ये दो कॉमन हैं और नीचे से ये दो कॉमन हैं और इधर से ये दो कॉमन है।
तो अब हम आगे अगर लिखें तो एक बार m plus N लिख लेंगे और एक बार m minus N लिख लेंगे, क्योंकि यही हर एक्सप्रेशन के अंदर कॉमन फैक्टर्स हैं और ये रिपीट भी नहीं हो रहे, ठीक है। तो अब इनको आप एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, इनको आप ऐसे मल्टीप्लिकेटिव की फॉर्म में लिखेंगे तो गलत हो जाएगा, यहाँ पे कॉमा डालना है। इन दोनों को अलग-अलग रखने के लिए दरमियान में कॉमा डालेंगे, जैसे कि क्वेश्चन वालों ने, सॉरी, जैसे कि क्वेश्चन वालों ने कॉमास डाले हुए हैं, ठीक है। तो अब हम जब कॉमास से इसको सेपरेट कर लेंगे, अब इसका हम HCF ले सकते हैं। तो चलिए मैं स्टेटमेंट लिख देता हूँ यहाँ पर। तो ये मैंने स्टेटमेंट लिख दी, रिक्वायर्ड HCF क्या हो जाएगा। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करवा लो, इन दोनों को मल्टीप्लाई करवाएंगे तो m plus N, ठीक है, एक ये है और एक m minus N एक ये है, ये दोनों अब मल्टीप्लिकेशन की सूरत में आ गए, ठीक है। और यही हमारा HCF expression की सूरत में ज़ाहिर करना ज़्यादा बेहतर है। तो अगर इनको इकट्ठा करें तो अब यहाँ पे फार्मूला लगेगा, एक बार a प्लस बी, एक बार a माइनस बी, तो कौन सा फार्मूला लगेगा, m whole का स्क्वायर, ठीक है, माइनस एन होल का स्क्वायर, और ये किसके इक्वल हो जाएगा, m square minus N square, ठीक है। आप ऐसे भी कर सकते हो कि स्टेप डाल के डायरेक्ट भी लिख सकते हो, ठीक है, तो वो भी ठीक रहेगा कि m square minus N square और यहाँ पे ऐसे आंसर। तो इस तरह से ये क्वेश्चन जो है उम्मीद करता हूँ देखने में थोड़ा करीब करीब है ताकि एक फ्रेम के अंदर ज़्यादा स्टेप्स आप देख सको, लेकिन समझ में आप लोगों के आ गया होगा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है। इसको अगर सॉल्व करें तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो इधर सोल्यूशन लिखेंगे, उसके बाद फर्स्ट एक्सप्रेशन हमारे पास क्या है कि a x square plus two a square x plus a cube, ठीक है। अब हम आ, इसकी फैक्टर्स बनाएंगे या फैक्टराइजेशन करेंगे, एक ही बात है। तो देखिए सबसे पहले ये देखा जाता है कि कॉमन क्या है एक्सप्रेशन में, अगर कुछ है तो यस कॉमन है, ए इधर भी है, इधर भी है, इधर भी है, तो यस ए को सबसे पहले कॉमन ले लेंगे। तो यहाँ पे आ जाएगा ए बाहर, अंदर बच जाएगा हमारे पास क्या, x square plus two a के बाहर गया तो एक बच जाएगा और एक्स वैसे का वैसा प्लस ए क्यूब जो है ए स्क्वायर में कन्वर्ट हो जाएगा, ब्रैकेट क्लोज। अब हम आगे कैसे चलेंगे, अब हम देखेंगे कि इन तीनों में आ, यस ये भी परफेक्ट स्क्वायर है, ये भी परफेक्ट स्क्वायर है। 4.1 के अंदर मैंने आपको बताया था जब भी ये और ये मुकम्मल स्क्वायर हो तो आप फार्मूला लगा सकते हो ए प्लस बी होल का स्क्वायर अगर दरमियान में माइनस है, और अगर सॉरी प्लस है, ठीक है, और अगर माइनस होता तो ए माइनस बी होल का स्क्वायर। तो कहना ये चाहता हूँ जब भी ये और ये मुकम्मल स्क्वायर हो तो इन दोनों में से ही एक फार्मूला लगता है 4.1 के अंदर, शुरू में ही ये बात आप लोग सीख चुके हो। तो ये वाला फार्मूला लगाएंगे तो ये वाला फार्मूला किसके इक्वल होता है, चलो जो बच्चे भूल चुके हैं उसके लिए करते हैं। तो देखिए a square plus two a b plus b square जो है वो किसके इक्वल होता है, वो हमारे पास बराबर होता है ए प्लस बी होल के स्क्वायर के, ठीक है। तो ठीक इसी तरह ये भी हो सकता है, कैसे मैं आपको करके दिखाता हूँ। ए वैसे का वैसा रहेगा, स्क्वायर ब्रैकेट डाल लेते हैं, स्मॉल क्यू के अंदर इस्तेमाल होगी। तो देखिए ये मुकम्मल स्क्वायर है तो इसको लिख दो मुकम्मल स्क्वायर, उसके बाद मुकम्मल स्क्वायर के बाद plus two into first into last term, ठीक है। तो यहाँ पे फार्मूले का टू आ गया, इंटू फर्स्ट टर्म क्या है हमारे पास यहाँ पे एक्स, तो यहाँ पे लिख दो एक्स, लास्ट टर्म अभी पता नहीं है तो खाली छोड़ दो। फिर उसके बाद प्लस लास्ट टर्म क्या है हमारे पास, जैसे यहाँ पे बी स्क्वायर है तो इधर लास्ट टर्म हमारे पास ए स्क्वायर है, तो ए स्क्वायर को हम ऐसे लिख लेंगे। तो लास्ट टर्म क्या है ए, तो ए यहाँ पे लिख देते हैं, जैसे कि फर्स्ट टर्म यहाँ लिखते हैं। I hope ये छोटी क्लासेस की चीज़ें हैं, आप लोगों को समझ में आ रही होंगी। तो यहाँ पे ये आ गया। अब आप देखिए कि क्वेश्चन ठीक है या नहीं, इस चीज़ को कैसे चेक करते हैं। ये हिस्सा जो है इसके इक्वल होना चाहिए, अगर तो आ जाता है तो आपका, आपकी फैक्टराइजेशन सही हुई है, ठीक है। तो 4.1 में बार बार बोल रहा हूँ कि ये चीज़ आप सीख चुके होंगे तो मेरी बात अच्छे से समझ में आ रही होगी। स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज। अब देखिए जैसे ये हो तो यानी इस शक्ल में एक्सप्रेशन हो तो उसको हम ऐसे लिख सकते हैं। तो ठीक इसी तरह ये भी मुकम्मल स्क्वायर की तमाम फॉर्मेलिटीज़ पूरी कर रही है, तो इसको भी हम आ, इस आ, फैक्टर्स की फॉर्म में लिख सकते हैं, जैसे a into x plus a whole का स्क्वायर, ठीक है। तो इसको मैंने ऐसे मुकम्मल फॉर्म में लिख लिया, ठीक है। और किस चीज़ को इस्तेमाल करते हुए, इस चीज़ को इस्तेमाल करते हुए आगे हम चलेंगे, ठीक है। तो इस, इसके अलावा मज़ीद ये आगे हल नहीं हो सकता, हमें फैक्टर्स बनाने थे तो ये दोनों फैक्टर्स ही हैं। अब हम सेकंड लिखते हैं। सेकंड हमारे पास है two a x square minus four a square x minus six a cube, ठीक है। तो यहाँ पे ए क्यूब आ गया। अब इसको कैसे करेंगे, इसमें भी सबसे पहले कॉमन देखेंगे। कॉमन तो इसमें कुछ हमें यस नज़र आता है, टू के टेबल पे सारे नंबर जा रहे हैं, ए भी कॉमन है, तो टू ए जो है यहाँ पे कॉमन आ जाएगा। तो टू ए कॉमन ले लेंगे तो अंदर बच जाएगा मेरे पास x square minus two two the four होता है तो टू आ जाएगा, ए के बाहर गया तो एक अंदर, और यहाँ पे एक्स भी आ जाएगा, माइनस टू थ्री द सिक्स, ठीक है। और एक ए बाहर गया तो पीछे दो बच जाएंगे, तो यहाँ पे ये स्क्वायर आ जाएगा। तो चलिए ये कॉमन आ गया। अब हम देखेंगे ये मुकम्मल स्क्वायर है, ये नहीं है, ठीक है। तो इसको हम ऊपर वाला जैसे कि हमने किया ना, ये मुकम्मल स्क्वायर थे तो फार्मूला लगा लिया, इधर नहीं लगा सकते क्योंकि थ्री ए स्क्वायर को यानी इसको आप मुकम्मल स्क्वायर नहीं कर सकते। तो ऐसे में फिर देखेंगे मिड टर्म ब्रेक वाला ही देख लेते हैं। आ, इस लास्ट कांस्टेंट को आप फर्स्ट के लास्ट कोफिशिएंट को फर्स्ट के कोफिशिएंट से मल्टीप्लाई करवाएंगे, तो इसको थोड़ा ऊपर कर लेता हूँ अब, ठीक है। तो देखिए इसको जब फर्स्ट से मल्टीप्लाई करवाएंगे तो कितना आ जाएगा, माइनस थ्री।
ठीक है। अब हमें दो नंबर चाहिए जिनको मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास क्या आ जाए माइनस थ्री, और जिनको ऐड, सॉरी दो नंबर की जगह तो छोड़ी नहीं मैंने, तो यहाँ पे मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास आ जाए माइनस थ्री, और जिनको हम ऐड करें तो मिडल नंबर जो माइनस टू है वो आ जाए। तो अब वो दो नंबर कौन से हैं, तो देखिए थ्री वन ज़ा थ्री होता है, ठीक है, तो थ्री को एक से करेंगे तो थ्री आ जाएगा, तो यहाँ पे भी थ्री वन लिखना होगा। अब माइनस टू चाहिए अगर ऐड करें तो, तो माइनस का नंबर बड़ा रख देते हैं। अब माइनस थ्री में से प्लस वन गया तो माइनस टू आ जाएगा, इधर भी माइनस लगा देंगे क्योंकि नीचे लगाया है, तो माइनस थ्री वन ज़ा थ्री माइनस थ्री आ जाएगा। तो या ये एग्जैक्टली सही जा रहा है, तो इट्स मीन कि ये पेयर लिख सकते हैं हम। तो टू ए वैसे का वैसा, स्क्वायर ब्रैकेट डाली, तो आप mid term mid term break वाली आ, काम यहाँ पे करेंगे एक्स स्क्वायर, तो फिर माइनस थ्री एक्स लिख दो, तो सॉरी एक्स नहीं लिखेंगे, ठीक है, हमेशा जो सेकंड टर्म होती है उसके वेरिएबल्स लिखते हैं। तो यहाँ पे थ्री ए एक्स आ जाएगा, उसके बाद क्या आ जाएगा प्लस, क्योंकि आगे प्लस है ना, तो प्लस वन लिखते नहीं है वेरिएबल्स के साथ, तो ओनली ए एक्स आ जाएगा, और यहाँ पे कितना आ जाएगा थ्री ए स्क्वायर वैसे का वैसा, ठीक है। तो ये तो स्क्वायर ब्रैकेट के बिना भी चल सकता था काम, तो हम मिडल ही डालते हैं, स्क्वायर नहीं डालते, यानी स्मॉल ही डालते हैं। तो ये चार टर्म होगी। उम्मीद करता हूँ ये चीज़ पीछे से मैंने काफ़ी मेहनत करके समझाया है, सिखाया है, तो आप लोगों को ये आना चाहिए। आ, तो अब हम क्या करेंगे, इनमें से ये दो में से कॉमन देख लेंगे, जैसे कि अभी तक देखते आ रहे हैं। तो यहाँ पे टू ए तो वैसे का वैसा रहेगा। अब स्क्वायर ब्रैकेट डाल लेते हैं। फर्स्ट टू में क्या कॉमन है, एक्स कॉमन है, तो एक्स बाहर निकाल लो तो अंदर बच जाएगा एक्स माइनस थ्री ए। इधर क्या कॉमन है, प्लस ए कॉमन है, तो ए बाहर निकाल दो तो एक्स माइनस थ्री ए के बाहर गया तो एक बच जाएगा, ये आ जाएगा, ठीक है। तो ये और ये एक जैसा, तो इट्स मीन के क्वेश्चन हमारा सही जा रहा है। अब फर्दर आगे चलेंगे तो टू ए इधर क्या आ जाएगा, एक्स माइनस थ्री ए, ठीक है, एक ये फैक्टर हो जाएगा और दूसरा क्या हो जाएगा, एक्स प्लस ए, ठीक है। I hope समझ में आ रहा होगा। इसको वैसे एक स्टेप करूँ तो ऐसे करते हैं, अब शायद आप लोगों को आसानी हो। एक ये फैक्टर था, एक एक्स प्लस ए। तो ओवरऑल लिखूँ तो टू ए एक फैक्टर, यानी दो फैक्टर टू ए ये हैं, एक जो है एक्स माइनस थ्री ए है, एक जो है एक्स प्लस ए है। तो ये हमारे पास फैक्टर्स आए इसके। तो सेकंड भी हो गई। थर्ड हमारे पास जो क्वेश्चन में एक्सप्रेशन दी गई है वो क्या है, थ्री इंटू ए एक्स। मैं यहाँ लिख लेता हूँ थ्री Into a a x plus a square और ये होल का स्केयर, ये हमारे पास है। तो इसके फैक्टर्स कैसे करेंगे या फैक्टराइजेशन कैसे करेंगे? कॉमन तो इधर या इन दोनों के अंदर कॉमन आता है, तो थोड़ा ध्यान से अगर आप समझेंगे तो समझ में आएगा आपको। तो थ्री तो बाहर वैसे का वैसा है ना, तो ए कॉमन ले लेते हैं। तो इसमें से जब ए कॉमन लेंगे, ठीक है, तो अंदर क्या बच जाएगा मेरे पास? अंदर बच जाएगा एक्स प्लस ए, ठीक है, यानी कि इन दोनों में से कलर चेंज करके बताता हूँ। इन दोनों में से कॉमन निकाला ए बाहर, तो अंदर बच गया एक्स प्लस ए, ठीक है, और अब होल का स्क्वायर है, ठीक है, ये वाला, तो ये आप ऐसे का यहाँ पे ऐसे होल का स्क्वायर डाल दो, ठीक है। यहाँ पे क्यों डाल रहे हैं थ्री, थ्री के बाद क्यों डाल रहे हैं? क्योंकि आप देखिए ए जो है वो स्क्वायर के अंदर ही है ना, तो इसलिए I hope समझ में आ रहा होगा फंडामेंटल प्रिंसिपल्स तो छोटी क्लासेस में। ये स्क्वायर जो है वो ए से भी ताल्लुक़ रख रहा है और इससे भी ताल्लुक़ रख रहा है। तो हमारा मेन मकसद फैक्टर्स बनाना है। फैक्टर्स किसे कहा जाता है? जो मल्टीप्लाई की शक्ल में वैल्यूज़ होती हैं। तो हम इसको अलग-अलग कर लेते हैं तो वो फिर फैक्टर्स बन जाएंगे। जैसे थ्री तो अलग है ही, ठीक है, उसके बाद ए स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, और यहाँ पे आ जाएगा एक्स प्लस ए होल का स्क्वायर। तो देखिए ये स्क्वायर को इसके साथ भी जोड़ दिया और इसके साथ भी जोड़ दिया मैंने। अब जो है सॉरी स्क्वायर भी किया, आप देख सकते हो क्या चीज़ के ये तीनों मल्टीप्लाई हो रहे हैं। अब हम देख सकते हैं तीनों में क्या कॉमन है। तो फर्स्ट जो एक्सप्रेशन थी वो ये थी, आ, इसके अंदर ए है हमारे पास, ठीक है, और सेकंड के अंदर भी देखें तो ए है हमारे पास, थर्ड के अंदर देखें तो ए है हमारे पास। तो ए जो है वो तीनों के अंदर मौजूद है, ठीक है। अभी आप देखें तो तीनों में नज़र आ रहे हैं। तो जब जो कॉमन फैक्टर्स होते हैं वो तीनों में हो तो लोएस्ट पावर के साथ लिखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं स्टेटमेंट लिख के लिखता हूँ। तो ये दोनों स्टेटमेंट्स मैंने लिख दी। आ, तो एक तो हम लोएस्ट यानी ए कॉमन फैक्टर है तो ए लिख लेंगे, लोएस्ट पावर कितनी है वन, ठीक है, तो वन लिखते नहीं है तो खाली ए लिख लेंगे, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये चीज़ अब तो आखिरी क्वेश्चन ही है तो समझ में आ रही होगी। टू जो है हाईएस्ट पावर लोएस्ट ए ही है। इसके अलावा और क्या कॉमन है, एक्स प्लस ए इधर भी है, एक्स प्लस ए इधर भी है, एक्स प्लस ए इधर भी है, तीनों जगह है। इधर जो है टू की पावर, इधर वन है और इधर टू है। तो लोएस्ट पावर कौन सी हुई, लोएस्ट पावर जो हुई इसकी वो ये वन हुई, ठीक है। तो लोएस्ट पावर के साथ लिखते हैं तो एक्स प्लस ए जो है वो यहाँ पर मैं लिख लूँगा। तो यहाँ पे डालूँगा मैं कॉमा, ठीक है। तो मुझे तमाम कॉमन लिखनी है लीस्ट पावर के साथ, तो एक्स प्लस ए मैं यहाँ पे लिख दूंगा। इसके अलावा कुछ कॉमन नहीं है इन तीनों के अंदर। आप वीडियो को रोक के देख भी सकते हो या साथ साथ प्रैक्टिस कर रहे हो तो पता चल गया होगा। अब इन दोनों को मल्टीप्लिकेटिव फॉर्म में लिख दूंगा तो HCF कहला जाएंगे ये। तो मल्टीप्लाई फॉर्म में लिखूँ तो ये क्या लिखूँगा मैं, मैं लिखूँगा ए into x plus a, तो ये दोनों मल्टीप्लाई हो रहे हैं, तो ये इनका HCF हो गया, ठीक है। तो ये आपका जो है वो आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये एक्सरसाइज समझ में आई होगी। इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, ए एक्स प्लस ए ऐसे लिखने के बाद भी आंसर लिख सकते हो, वो मसला नहीं है, ठीक है। तो मेरा मेन मकसद आपको इस काबिल बनाना है कि क्लास के अंदर आप अपने टीचर को समझ सको, जो वो चीज़ें नहीं बता पाते उनको भी जान सको और अपने क्वेश्चंस को टीचर से पूछ सको। तो that's why कि ये वीडियोज़ आप लोगों के लिए बन रही हैं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ अगर कुछ गलती हो गई अनजाने में तो उसके लिए माफ़ करिएगा। बाकी अगली वीडियो में मुलाकात होती है, तब तक ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।